हेलो गुड मॉर्निंग बच्चों, myself Tarachand, team math CLC Sikar. So आज हम लोग मैथ्स के का जो पहला पेपर है हमारा डीटीएस का, ठीक है, उसको डिस्कस करने जा रहे हैं। तो देखते हैं कि किस तरीके से uh, जो आपका जो पेपर हुआ है उसके जो क्वेश्चंस है वो किस तरीके से कैसे सॉल्व होंगे, ठीक है। सो पहला क्वेश्चन क्या है देखिए हमारा कि alpha and beta be the roots of the equation x square plus p x minus one upon two p square equal to zero, where p belong to real number, then the minimum value of alpha to the power 4 plus beta to the power 4 is। तो क्या है देखिए, यदि अल्फा तथा बीटा समीकरण इसके मूल हैं, जहां p आपका एक रियल नंबर है, तो इसकी इसका न्यूनतम मान क्या होगा, इसके बारे में हमें क्या करना है, डिस्कस करना है। सो, चलिए बात करते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले देखिए, इस क्वाड्रेटिक के अगर रूट्स अल्फा एंड बीटा है तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी आएगी, alpha plus beta will be equal to minus p, और साथ में यहाँ पर प्रोडक्ट ऑफ रूट कितना आएगा, alpha into beta. So alpha into beta will be equal to होगा minus one upon two p square. So ये आ गया हमारे सामने sum of root and product of root. अब हमें करना क्या है, हमें एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है alpha to the power four plus beta to the power four, और उसकी हमें क्या करनी है, मिनिमम वैल्यू निकालनी है। सो, चलिए देखते हैं कि इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी। सो, सबसे पहले हमने इसको सिंप्लीफाई किया, alpha to the power four plus beta to the power four को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं alpha square plus beta square का होल स्क्वायर, ठीक है। इसको ओपन करेंगे तो आएगा अल्फा की पावर फोर प्लस बीटा की power four plus two alpha square beta square. So उसको यहाँ से हम क्या कर देते हैं, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं two time alpha square beta square. फिर आगे बात करते हैं alpha square plus beta square को आगे कैसे कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि हमें जो वैल्यूज पता है वो किसकी पता है, अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा की। तो ये फॉर्मेट तो हमारा अल्फा बीटा में आ गया है, बट ये अभी है alpha square plus beta square. तो आगे इसको फिर रिप्रेजेंट कर सकते हैं, देखिए अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta and whole square and minus two time alpha beta का होल स्क्वायर। क्लियर है, ये आ गया। अब यहाँ पर देखिए इसकी वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। सो अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर कितना होगा, that will be minus p का whole square, so this is p square minus two time alpha beta की वैल्यू कितनी होगी, सो ये हो जाएगी आपकी वन अपॉन पी स्क्वायर और इसका स्क्वायर, और साथ में अल्फा बीटा पर जब वैल्यू पुट करेंगे हम minus one upon two p square, तो वो वैल्यू कितनी आ रही है, वो आएगी आपकी माइनस टू कैंसिल आउट हो जाएगा, सो ये आ जाएगी one upon two into p to the power four.
तो यहाँ तक हमारा एक्सप्रेशन आ गया p के फॉर्मेट में पूरा, क्लियर है। अब हमें ये देखना है कि इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी। तो देखिए इसकी मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए इसको हम ओपन कर लेते हैं। तो इसको ओपन करेंगे तो देखिए हमें कितना मिलेगा। तो यहाँ से जब हम इसको ओपन करेंगे a plus B का होल स्क्वायर, तो हमें मिलेगा p की power four plus one upon p square कितना आएगा, वन अपॉन पी की पावर फोर एंड प्लस टू, और साथ में है हमारे सामने minus one upon two into p की पावर फोर। क्लियर है। इन दोनों नंबर्स के बीच में हमने एलसीएम लिया और इसको सिंप्लीफाई किया। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें मिलेगा p की power four plus one upon two into p की पावर फोर। जब एलसीएम लेंगे तो यहाँ पर टू माइनस वन तो कितना आ जाएगा वन, और साथ में है हमारे सामने प्लस टू। तो ये एक्सप्रेशन आ गया और अब हमें इसकी मिनिमम वैल्यू निकालनी है। क्लियर है। तो देखिए ये जो एक्सप्रेशन है टू तो आपका एक कांस्टेंट नंबर है, ठीक है, ये तो आपका लास्ट में ऐड हो जाएगा। तो हमें वैल्यू मिनिमम किसकी निकालनी है, p की power four plus one upon two time p की पावर फोर। तो देखते हैं देखिए इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी। ठीक है, सो यहाँ से अगर हम इसके देखें तो इन दोनों नंबर्स में अगर हम इनइक्वलिटी लगाते हैं, arithmetic mean is greater than और इक्वल टू ज्योमेट्रिक मीन, तो हमें देखिए क्या मिलेगा, M M is greater than और इक्वल टू जी एम। सो यहाँ से आपको मिलेगा p की power four plus one upon two time p की power four will be greater than और equal to by two is root of p की power four into one upon two time p की पावर फोर। तो ये कट जाएगा, तो उधर आएगा वन बाई रूट टू और इधर है टू। तो ये जो एक्सप्रेशन है आपके सामने p की power four plus one upon two time p की power four, that will be greater than और equal to two by root two, and इसको लिख सकते हो आप greater than root two. Clear है। तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू है वो कितनी है, रूट टू। तो इसकी मिनिमम वैल्यू रूट टू है और ये आपके सामने कांस्टेंट नंबर है, तो ऑल ओवर एक्सप्रेशन जो हुआ उसकी जो मिनिमम वैल्यू आएगी वो आपके सामने कितनी होगी, रूट टू प्लस टू। तो इस तरीके से हमारा इस क्वेश्चन का जो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ऑप्शन फोर्थ आपका करेक्ट है क्वेश्चन नंबर वन का। क्लियर है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर देखिए क्या दिया है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर है आपके सामने आपको एक इक्वेशन दी हुई है और इस इक्वेशन के अंदर आपको क्या करना है, आपको इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशंस निकालने हैं। Root three x square plus six x plus seven plus five x square plus ten x plus fourteen का root will be equal to this. तो देखिए हमें इस इक्वेशन के सॉल्यूशन निकालने हैं। तो हमारे जैसे पहली थिंकिंग ये आती है कि हम इसको सॉल्व कर ले जैसे स्क्वायरिंग करके या इस तरीके से, लेकिन देखिए ध्यान से कि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर भी स्क्वायर रूट है, यहाँ पर भी स्क्वायर रूट है, अंदर क्वाड्रेटिक है। स्क्वायर करोगे एक बार ये आएगा, फिर रूट की टर्म बच जाएगी, फिर स्क्वायरिंग करनी पड़ेगी, तो बहुत बड़ी इक्वेशन बन जाएगी।
तो देखिए जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए तो सीधा आपको ऐसे मतलब उस पर नहीं जाना है कि इसको सॉल्व कर लें, पहले इसको थोड़ा सा आप क्या कीजिए, इसके ऊपर एनालिसिस कीजिए और देखिए कि आ, कहीं पर कोई ऐसा पॉइंट तो नहीं है जिसकी हमारा क्वेश्चन डायरेक्ट सॉल्व हो जाए। और वो कैसे होता है वो देखिए, जब भी कोई भी स्क्वायर रूट की टर्म आती है तो सबसे पहले क्या कीजिए, आप उस स्क्वायर रूट वाली टर्म को ध्यान से देखिए और उसको परफेक्ट बनाइए, देखिए कितना आ रहा है। So three x square plus six x plus seven है, तो उसके अंदर हमने क्या कर दिया, plus three and plus four को अलग कर दिया। अलग क्यों किया, ताकि ये जो टर्म है हम इसको परफेक्ट स्क्वायर बना सकें। ऐसे ही दूसरी वाली जो टर्म है हमारी, इसको हमने किया five x square plus ten x and plus five, और साथ में हमारे सामने कितना बचेगा, नाइन। फोर्टीन को लिख सकते हैं फाइव प्लस नाइन, और राइट हैंड साइड में जो टर्म है, ठीक है, उसमें से माइनस साइन कॉमन ले लें तो ये बन जाएगा x square plus two x plus one. तो हमने माइनस वन किया, वहाँ पर प्लस फोर है तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, प्लस का फाइव। अब देखो ये क्या बन गया, ये है आपके सामने, इसमें से जैसे आप थ्री कॉमन लोगे तो ये बनेगा three time x plus one का होल स्क्वायर एंड प्लस यहाँ पर रहेगा आपके सामने फोर। क्लियर है। सिमिलरली ये जो टर्म है हमारे सामने, ये क्या बनी देखिए, रूट ओवर, इसमें से फाइव कॉमन लेंगे तो ये भी बनेगी एक्स प्लस वन का whole square and plus nine, और साथ में ये जो टर्म है ये भी है हमारे सामने माइनस साइन बाहर, एक्स प्लस वन का whole square and plus five. अब देखो ध्यान से, ये एक स्क्वायर रूट टर्म है जो हमेशा पॉजिटिव होगी और इसके अंदर जो एक टर्म बनी है वो एक परफेक्ट स्क्वायर टर्म है, ठीक है। तो ये जो वैल्यू होगी इस एक्सप्रेशन की, ये हमेशा दो या दो से ज़्यादा होगी। क्या होगी, टू या टू से ग्रेटर होगी। और ये जो वैल्यू है आपके पास में, क्योंकि x प्लस वन का होल स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, जीरो हो सकती है। सो जीरो प्लस नाइन, इसकी जो मिनिमम वैल्यू आएगी आपके सामने वो थ्री हो सकती है। क्लियर है। तो ये ऑल ओवर जो एक्सप्रेशन होगा आपका, ये हमेशा फाइव या फाइव से क्या होगा, बड़ा होगा। और इस एक्सप्रेशन को अगर हम ध्यान से देखें तो क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव टर्म है, ठीक है, इसके बाहर माइनस साइन है परफेक्ट स्क्वायर के, तो ये हमेशा फाइव में से सब्ट्रैक्ट होगा। तो ये जो एक्सप्रेशन है ये हमेशा फाइव या फाइव से छोटा होगा। तो ये जो दोनों एक्सप्रेशन है ये दोनों एक दूसरे के इक्वल कब हो सकते हैं, जब इनकी वैल्यू क्या हो जाए, फाइव हो जाए, ठीक है, और इसकी वैल्यू फाइव हो जाए और इसकी वैल्यू भी फाइव हो जाए, सिर्फ यही पॉसिबिलिटी है। और ऐसा सिर्फ आपके एक ही पॉइंट पर होगा और वो होगा x equal to minus one पर, ठीक है। x equal to minus one पर लेफ्ट हैंड वाला जो एक्सप्रेशन है इसकी वैल्यू भी फाइव आएगी और उसकी वैल्यू भी फाइव आएगी। और इसके अलावा बाकी जितनी भी वैल्यूज है आपकी x की, उन सब के ऊपर आपके सामने क्या होगा, ये वाली वैल्यू आपकी फाइव से ज़्यादा होगी और वो वाली वैल्यू फाइव से कम होगी, जो कभी भी एक दूसरे के इक्वल नहीं हो सकती है। तो इसमें आपसे पूछा था the number of solution of the equation, तो इस हिसाब से इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा हमारा, ऑप्शन नंबर वन। इसका सिर्फ एक सॉल्यूशन होगा, वो है हमारा x equal to minus one. Clear है। चलिए आगे बात करते हैं next question. So next question है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, और क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए किस चीज़ से रिलेटेड है, वो है हमारा एक अगेन एक इक्वेशन है आपके सामने मॉडुलस वाली, उसके अंदर आपको एक इंटरवल दिया हुआ है माइनस टू पाई से प्लस टू पाई, और आपसे पूछा गया है कि इस इक्वेशन का कंप्लीट सॉल्यूशन क्या होगा। क्लियर है? समीकरण इसका अंतराल x माइनस टू पाई से टू पाई में पूर्ण हल का समुच्चय हमें ज्ञात करना है। चलिए बात करते हैं कैसे होगा। देखिए मॉड के अंदर जब भी आपके सामने इस टाइप की कोई भी इनइक्वलिटीज आती है, ठीक है ना, mod a plus b will be equal to mod a plus mod b, ठीक है। तो ये इनइक्वलिटी आपके सामने कब सेटिस्फाई होती है, इसका क्या सॉल्यूशन होता है, इसको याद रखिए, ध्यान रखिए। ये तब होता है जब a इंटू बी कैसा हो, ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो हो। क्लियर है? और a into b greater than equal to zero कब हो सकता है, इसमें आपके सामने दो केस बन सकते हैं, या तो a greater than और इक्वल टू जीरो हो जाए और b भी ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो हो जाए, और या दोनों की दोनों की वैल्यू लेस देन और इक्वल टू जीरो हो जाए, ठीक है ना। तो उस केस में भी दोनों का प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है इसके अंदर आपको कुछ ऐसा ही दिया गया है। यहाँ पर a की वैल्यू है आपके सामने एक्स स्क्वायर माइनस वन और b की वैल्यू है आपके सामने साइन एक्स। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर देखिए इन दोनों का सम है a plus B और इधर है आपके सामने mod a plus mod b। तो एक्चुअली आपको क्या करना है, आपको इन दोनों इनइक्वलिटी को सॉल्व करना है और सॉल्व करके आपको बताना है कि इनका जो सॉल्यूशन होगा वो क्या होगा। क्लियर है? तो सबसे पहले बात करते हैं कि जब ये पॉजिटिव होगा लेफ्ट हैंड साइड वाला केस, इस केस में हमारा क्या आंसर आएगा। तो और हमें आंसर देखिए इसी इंटरवल में निकालना है माइनस टू पाई से प्लस टू पाई के बीच में, ठीक है। तो हमें इसके बाहर नहीं सोचना है, सिर्फ इसके अंदर ही सोचना है। तो देखिए ये number x square minus one greater than zero कब होगा, या तो x आपका वन से बड़ा हो जाए या x आपका माइनस वन से छोटा हो जाए, और इसके इक्वल हो जाएगा तो भी चल जाएगा। तो यहाँ पर दोनों जगह पर आप क्या बना दें, डार्क सर्कल। क्लियर है? इसके अलावा साइन एक्स की वैल्यू पॉजिटिव कब होगी और जीरो कब होगी, ठीक है ना, दोनों चीजें देखनी है आपको इस वाले केस में, पॉजिटिव कब होगी और जीरो कब होगी। क्लियर है? तो साइन एक्स आपके पास में पॉजिटिव होता है, देखिए जीरो से पाई के बीच में एक तो पाई आएगा आपका आगे की तरफ, और दूसरा होगा आपके सामने कहाँ पर, दूसरा रहेगा आपके सामने माइनस टू पाई से पाई के बीच में। तो माइनस टू पाई से पाई वाला जो ऑप्शन है वो आपके सामने इधर आएगा, माइनस पाई से माइनस टू पाई के बीच में, ठीक है। तो एक तो आपके सामने यहाँ पर मिलेगा माइनस टू पाई से माइनस पाई, और दूसरा आपको मिलेगा जीरो से लेकर के पाई के बीच में। और इसके अलावा देखिए क्योंकि इक्वल टू जीरो है तो साइन एक्स की वैल्यू जो आपका टू पाई वाला जो पॉइंट है, ठीक है ना, वहां पर भी क्या होगी, वहां पर भी जीरो होगी, तो वो जो पॉइंट होगा, ठीक है, वहां पर वो भी हमारा आंसर का पार्ट रहेगा। अब देखिए हमें क्या करना है, हमें इन दोनों का कॉमन सॉल्यूशन निकालना है, ठीक है। और इन दोनों का कॉमन सॉल्यूशन क्या आएगा, किस तरीके से निकालेंगे, तो जहां पर भी आपके सामने ये दोनों लाइंस एक साथ आ रही है वो आपका कॉमन सॉल्यूशन है। तो सबसे पहले ये शुरू होगा आपका, देखिए यहाँ से माइनस टू पाई से लेकर के माइनस पाई के बीच, ठीक है। तो माइनस टू पाई से माइनस पाई आपके सामने कौन सा ब्रैकेट रहेगा, क्लोज ब्रैकेट रहेगा, ठीक है। तो ये वाला आंसर आपका पार्ट में रहेगा, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं, फिर एक साथ लिख लेंगे पूरे आंसर को, माइनस टू पाई से माइनस पाई, ठीक है ना। ये हमारा पहला इंटरवल है जो हमारा सॉल्यूशन का आ रहा है, क्लियर है। दूसरा इंटरवल आएगा देखिए हमारा वन से पाई के बीच में, तो दूसरा इंटरवल आएगा हमारा वन से लेकर के पाई के बीच में, और साथ में इसके अंदर एक पॉइंट भी मिलेगा हमें, वो होगा टू पाई, ठीक है। एक तो हमारा ये आंसर होगा, ये तो हुआ हमारे पहली इनइक्वलिटी का सॉल्यूशन। ऐसे ही हम दूसरी इनइक्वलिटी का सॉल्यूशन निकालेंगे जैसे पहली का निकाला है, ठीक है ना। तो ए नेगेटिव कब होगा, देखिए नेगेटिव होगा जब वो माइनस वन से वन के बीच में होगा। कहाँ होगा, माइनस वन से वन के बीच में। और साइन एक्स हमारा नेगेटिव कहाँ पर होगा, सो साइन एक्स हमारा नेगेटिव होगा आ, एक तो पाई से टू पाई के बीच में और दूसरा माइनस पाई से जीरो के बीच में। तो देखते हैं, देखिए जीरो बीच में आएगा, पाई आपका आगे चला जाएगा और टू पाई भी आगे चला जाएगा। तो एक तो यहाँ पर देखिए ये आएगा, लेकिन ये वाले पार्ट में तो ये लाइन आ नहीं रही, तो वहाँ से तो आपका कोई आंसर आएगा नहीं, ठीक है। दूसरा होगा आपका माइनस पाई से जीरो के बीच में, सो माइनस पाई आपका यहाँ पर रहेगा, सो माइनस पाई से जीरो के बीच में आपकी लाइन बनेगी और यहाँ पर आएगी, ठीक है। तो इसके हिसाब से आपका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, वो आएगा आपका इन दोनों लाइंस के बीच में। और यहाँ से सिर्फ यही आंसर आ रहा है, तो यहाँ से आंसर आएगा आपका माइनस वन से लेकर के जीरो के बीच। तो एक तो आपका ये आंसर होगा और एक आपका ये आंसर होगा। तो इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो आपका कौन सा ऑप्शन है, वही आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर। तो इन सब का जो कॉम्बिनेशन होगा वो है आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ। और इसका कंप्लीट पूर्ण हल आपको बताना है, ऐसा नहीं कि जैसे इसमें भी आ रहा है माइनस टू पाई से माइनस पाई, ठीक है ना, इसमें भी आ रहा है माइनस वन से जीरो, ठीक है, लेकिन जो कंप्लीट सॉल्यूशन होगा आपका वो कौन सा है, वो है ऑप्शन नंबर फोर के अंदर इस पूरी इनइक्वलिटी का। क्लियर है। और इसको ध्यान में रखिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है, ठीक है, मॉडुलस के अंदर। अगर ये इक्वल टू है, mod a plus mod b will be equal to mod a plus mod b, तब a into b greater than equal to zero होता है। अगर इसकी वैल्यू इससे ज़्यादा दी हुई है, ठीक है ना, वो पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि दो मॉडुलस का सम हमेशा पॉजिटिव होता है, तो वहां पर नो सॉल्यूशन रहेगा। और अगर इसकी वैल्यू इससे कम दी हुई है तो वो तब होगा जब आपके पास में ए इंटू बी का प्रोडक्ट कैसा होता है, नेगेटिव होता है, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है, इसको ध्यान में रखिए। आगे बात करते हैं next question, question number four.
क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर देखिए आपको क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर आपको एक इनिक्वलिटी दी गई है और आपको इस इनिक्वलिटी को सॉल्व करना है। तो कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, जब भी किसी इनिक्वलिटी में बहुत सारी टर्म्स एक साथ दी हुई हो आपको, ठीक है, तो उस केस में आपको क्या करना है, आपको उस इनिक्वलिटी से आ, एक एक टर्म के साथ में एनालिसिस करना है पहले कि कौन सी टर्म के साथ में क्या चीज़ हो सकती है। क्लियर है? तो सबसे पहले देखिए इस इनिक्वलिटी के अंदर क्योंकि छह टर्म दी हुई है तो हम ये देखेंगे कि इस इनिक्वलिटी में कोई ऐसी टर्म तो नहीं है ना जो हमेशा पॉजिटिव हो। तो ऐसी टर्म्स आपको यहाँ पर मिलेगी। देखिए एक तो ये वाली जो टर्म है आपके सामने टू की पावर एक्स प्लस टू की पावर माइनस एक्स, ठीक है, एक्सपोनेंट हमेशा पॉजिटिव होता है तो ये नंबर ग्रेटर देन जीरो और ये नंबर भी ग्रेटर देन जीरो, और दो नंबर अगर जीरो से बड़े हैं तो उनका जो सम होगा, उनका जो योग होगा वो भी हमेशा क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा। That means ये जो टर्म है ये आपकी हमेशा पॉजिटिव है, तो इसको आप क्या कर सकते हो, अपने क्वेश्चन से हटा सकते हैं। ठीक है, इनिक्वलिटी में अगर आपको ये पता चल जाए कि ये टर्म हमेशा पॉजिटिव है तो उसको आप क्या कर सकते हो, इनिक्वलिटी से हटा सकते हो। क्लियर है? सिमिलरली आपके सामने एक टर्म यहाँ पर है वन माइनस साइन एक्स, ठीक है, ये टर्म हमेशा ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होगी। क्लियर है? बट क्योंकि हमें ग्रेटर देन जीरो चाहिए, ठीक है, तो वन माइनस साइन एक्स की वैल्यू अगर ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो क्यों होगी, क्योंकि साइन एक्स की जो वैल्यू होती है वो होती है माइनस वन से वन के बीच। इसको जब आप वन से मल्टीप्लाई, माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिर्फ यहाँ पर इनिक्वलिटी का साइन चेंज होगा और कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और इसमें जब वन ऐड करेंगे तो इधर टू आ जाएगा और ये हो जाएगा one minus sine x will be greater than और इक्वल टू जीरो। तो हम देख रहे हैं कि ये नंबर जो है हमेशा जीरो या जीरो से बड़ा है। क्लियर है? और जीरो कौन से पॉइंट पर होगा, ऐसे पॉइंट्स पर होगा जो आपके सामने आ, क्या होंगे, जैसे जब साइन एक्स वन होगा तो वो जो पर्टिकुलर पॉइंट्स है वो आ, आ, अगर हमें लिखने होंगे, ठीक है, तो वो हम उनको लिख सकते हैं कि साइन एक्स की वैल्यू क्या नहीं होनी चाहिए, वन नहीं होनी चाहिए। और साइन एक्स की वैल्यू वन कब होगी, क्योंकि जब साइन एक्स की वैल्यू वन हो जाएगी तो ये जीरो हो जाएगा, जीरो से बड़ा नहीं होगा। इसको भी आप क्वेश्चन से हटा सकते हो, बट साथ में ये कंडीशन लिख लें और इसको आप क्वेश्चन से यहाँ से हटा सकते हैं। क्लियर है? अब आपके सामने जो पीछे जो पार्ट्स बचा है, ठीक है, उसको अगर आप ध्यान से देखेंगे, ठीक है, तो उस इनिक्वलिटी के अंदर जो टर्म्स बची हुई है उसको आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहली टर्म है हमारे सामने वहां पर x minus two root two, दूसरी टर्म है हमारे सामने x माइनस थ्री, तीसरी टर्म है हमारे सामने रूट थ्री माइनस एक्स, उसमें से माइनस साइन कॉमन ले लीजिए तो वो हो जाएगा x माइनस रूट थ्री, और आगे है x माइनस फाइव।
और जो माइनस साइन आपने यहाँ पर कॉमन लिया था उस माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो जैसे ही माइनस वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो इनइक्वलिटी का साइन क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। ये हमने माइनस साइन कॉमन क्यों लिया, क्योंकि ये हम एक प्रोसेस लगाएंगे और उसके अंदर अगर आपके सामने सारे एक्स के कोएफिशिएंट अगर पॉजिटिव रहते हैं, ठीक है, तो वो प्रोसेस लगाना आपके सामने थोड़ा ईजी हो जाता हो जाता है और आप अच्छे से वहाँ पर क्या कर सकते हो, एनालिसिस कर सकते हो। अब बस आपको ये देखना है कि ये इनइक्वलिटी लेस देन जीरो कब होगी। तो अगर हम इसमें वेवी कर्व मेथड यूज करें तो देखिए हमारे को चार पॉइंट दिए गए हैं और वो जो पॉइंट है वो क्या है, सबसे छोटा पॉइंट है आपका रूट थ्री, इसके बाद में है आपके सामने टू रूट टू, इसके साथ बाद में आपके सामने है थ्री और इसके बाद में है फाइव। अब देखिए अगर आपने ये सारे कोएफिशिएंट्स पॉजिटिव कर दिए हैं तो आप क्या कर सकते हो, आप बिना सोचे समझे इधर से पॉजिटिव साइन लगा करके और इसके ऊपर क्या कर सकते हो, ऑल्टरनेट साइन लगा सकते हो। ठीक है, आपको अब पावर वगैरह वो का वो भी नहीं देखना है क्योंकि हमने वो काम पहले ही कर दिया है कि जो भी टर्म पॉजिटिव थी उसको हमने क्वेश्चन से हटा दिया है। क्लियर है। अब इसके हिसाब से हमारे को जो देखना है, हमें देखना है कि लेस देन जीरो नेगेटिव कब होगा। ठीक है, तो नेगेटिव कब होगा, एक तो होगा आपका माइनस रूट थ्री से लेकर के इसके बीच में और दूसरा होगा आपका थ्री से लेकर के फाइव के बीच में। और क्वेश्चन में आपको ये बताना है कि number of positive integral solution of x which satisfy this inequality, इस इनइक्वलिटी को पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशंस कितने सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो देखिए रूट थ्री से टू रूट टू के बीच में सिर्फ आपका एक ही इंटीजर पॉइंट होगा, वो होगा टू, और कोई नहीं होगा क्योंकि रूट थ्री और टू रूट टू के बीच में सिर्फ एक यही इंटीजर है। और ऐसे थ्री से फाइव के बीच के अंदर आपके सामने सिर्फ एक ही इंटीजर है, दैट is four. ठीक है, तो आपके इसके करस्पॉन्डिंग आंसर आना चाहिए x इक्वल टू टू और x equal to four, means दो सॉल्यूशंस आने चाहिए। लेकिन अभी भी आपका आंसर यहाँ कंप्लीट नहीं हुआ है। क्यों? क्योंकि आपने एक कंडीशन पीछे छोड़ के आए थे, उसको भी आपको चेक करना है। X इक्वल टू टू और फोर पर कहीं साइन एक्स की वैल्यू वन तो नहीं है, तो x इक्वल टू टू और फोर दोनों ही केस में साइन एक्स की वैल्यू वन नहीं आएगी, और वन नहीं आएगी तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। That means ये जो दोनों नंबर्स है x इक्वल टू टू और फोर, ये हमारे क्या है, आंसर्स है। तो इसके टोटल नंबर ऑफ सॉल्यूशंस जो होंगे पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशंस वो कितने होंगे, दो होंगे। क्लियर है बच्चों? यह था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्वाड्रेटिक का, उसके बारे में। तो क्या है देखिए, इस क्वेश्चन के अंदर आपको क्या दिया गया है कि एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है k square minus three k plus two x square plus four x plus k square minus k equal to zero. So sum of all values of k for which the given equation has one root infinity. देखिए एक रूट इन्फिनिटी का क्या मीनिंग होता है आपका, सबसे पहले तो एक रूट इन्फिनिटी का मीनिंग ये होता है कि अगर किसी क्वाड्रेटिक का एक रूट इन्फिनिटी है that means उसका एक ही रूट है। और क्वाड्रेटिक का एक रूट कब होता है, तो क्वाड्रेटिक का एक रूट नहीं होता है, क्वाड्रेटिक के तो हमेशा दो रूट होते हैं। और अगर आपको ये बोला गया है कि उस क्वाड्रेटिक का एक रूट है that means फिर वो क्वाड्रेटिक नहीं होगी, वो आपकी लीनियर इक्वेशन होगी। और लीनियर इक्वेशन होने के लिए आपको क्या कंडीशन लगानी पड़ेगी, एक्स स्क्वायर का जो कॉफिशिएंट है वो जीरो होना चाहिए और एक्स का जो कॉफिशिएंट है वो क्या होना चाहिए, वो नॉन जीरो होना चाहिए। तो एक्स का कॉफिशिएंट है फोर, ये नॉन जीरो होना चाहिए। तो फोर तो कभी भी जीरो के इक्वल नहीं होगा, ये कंडीशन तो हमेशा करेक्ट है, लेकिन ये कंडीशन हमेशा करेक्ट नहीं है। ये आपकी कब जीरो होगी, तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आपको k की दो वैल्यूज मिलेगी, k minus one into k minus two will be equal to zero. So k की जो दो वैल्यूज आ रही है वन एंड टू, सिर्फ इसी केस के अंदर इसका क्या होगा, एक रूट आपका इन्फिनिटी पे होगा। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है sum of all values of k, तो k की जो दो वैल्यूज है उन दोनों का जो सम आएगा वो कितना आ जाएगा, वो थ्री आ जाएगा। क्लियर है? तो इस हिसाब से हमारा इस क्वेश्चन का कौन सा आंसर करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर फोर। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए हमें क्या दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा, और यहाँ पर आपको बोला गया है कि अल्फा और बीटा इसके रूट्स हैं इक्वेशन के, सच that alpha one से टू के बीच में है और बीटा टू से थ्री के बीच में है, then number of positive integral values of lambda. तो देखिए इस क्वाड्रेटिक को अगर ध्यान से देखें तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट इसमें पॉजिटिव है, और अगर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट इसमें पॉजिटिव है तो इसका जो ग्राफ बनेगा वो हमेशा ऐसा बनेगा। क्लियर है? अब आपको ये बोला गया है इसके अंदर कि इसके जो दो रूट्स है अल्फा और बीटा, ठीक है, वो कहाँ लाई कर रहे हैं, तो अल्फा तो है आपका वन से टू के बीच में और बीटा जो है वो है आपका टू से थ्री के बीच में। तो इसका क्या मीनिंग हुआ, इसका मीनिंग ये हुआ कि जब आपका ये ग्राफ ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है, तो एफ ऑफ वन पर वैल्यू आपकी कैसी आएगी, पॉजिटिव, एफ ऑफ टू पर वैल्यू कैसी होगी, नेगेटिव, और एफ ऑफ थ्री पर वैल्यू कैसी होगी, पॉजिटिव। ये तीनों कंडीशंस आपकी क्या होनी चाहिए, करेक्ट होनी चाहिए। और ये अगर तीनों कंडीशन करेक्ट हो जाएगी तो जो भी आपके सामने होगा इसके जो रूट्स होंगे वो हमेशा वन से टू के बीच में लाई करेगा और टू से थ्री के बीच में लाई करेगा। अच्छा, यहाँ पर आपको डिस्क्रिमिनेंट चेक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको क्वेश्चन के अंदर आप ये चीज़ चेक कर रहे हो कि वन पर साइन पॉजिटिव है, टू पर नेगेटिव है, और फिर टू पर नेगेटिव है और थ्री पर पॉजिटिव है। That means इसके साथ में आपका डिस्क्रिमिनेंट वाली कंडीशन ऑटोमेटिक आ जाएगी। क्यों? क्योंकि आपने एक रूट की कंडीशन यहाँ पर और दूसरे रूट की कंडीशन यहाँ पर लगा चुके हैं। क्लियर है? तो आपको बस ये तीनों वैल्यू चेक करनी है। तो सबसे पहले आपको कंडीशन लगानी है कि एफ ऑफ वन, अगर इसको हम फंक्शन मान लेते हैं एफ ऑफ एक्स, ठीक है, तो एफ ऑफ वन क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो, दूसरी कंडीशन एफ ऑफ टू कैसा होना चाहिए, लेस देन जीरो, और तीसरी कंडीशन एफ ऑफ थ्री कैसा होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो। थ्री पर वैल्यू पॉजिटिव, टू पर नेगेटिव और वन पर पॉजिटिव होनी चाहिए। चलिए बात करते हैं, वन जब इसमें पुट करेंगे तो हमें मिलेगा three minus twelve plus lambda by three will be greater than zero. So lambda by three will be greater than nine, so lambda will be greater than twenty seven. दूसरी कंडीशन एफ ऑफ टू को जब नेगेटिव करेंगे तो टू जब पुट करेंगे तो देखिए आएगा twelve minus twenty four plus lambda by three कैसा होना चाहिए, लेस देन जीरो होना चाहिए। सो लैम्डा बाई थ्री की वैल्यू होनी चाहिए less than twelve, so lambda होना चाहिए लेस देन थर्टी सिक्स। ये हो गई आपकी सेकंड कंडीशन। ऐसे ही हम एफ ऑफ थ्री निकालेंगे तो एफ ऑफ थ्री की वैल्यू कितनी आएगी, देखिए थ्री पर आएगा आपके पास में nine into three twenty seven minus twelve into three there will be thirty six and plus lambda by three will be greater than zero. तो यहाँ से भी आएगा lambda by three greater than nine, so lambda will be greater than twenty seven. और ये तीनों कंडीशंस करेक्ट होनी चाहिए, that means इन तीनों का कॉमन सॉल्यूशन हमें लेना है। तो इनका जब कॉमन सॉल्यूशन की बात करेंगे तो हमें मिलेगा लैम्डा बिलोंग टू ट्वेंटी सेवन से थर्टी सिक्स। और लैम्डा अगर ट्वेंटी सेवन से थर्टी सिक्स के बीच में आ रहा है तो आपको ये बताना है कि इसके बीच में आपके सामने कितनी पॉजिटिव इंटीग्रल वैल्यूज होगी लैम्डा की। सो ट्वेंटी सेवन से थर्टी सिक्स के बीच में टोटल आपकी आठ वैल्यूज होगी। तो इसके हिसाब से इसका आपका अगेन पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स का सॉल्यूशन। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में। क्वेश्चन नंबर सेवन में देखिए आपको क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन में अगेन आपको एक क्वाड्रेटिक दी गई है, ठीक है, जिसके रूट्स अल्फा एंड बीटा हैं, और आपको ये बताना है कि ये जो एक्सप्रेशन है इसकी वैल्यू क्या होगी। तो देखिए जब भी इस तरीके के कॉम्प्लिकेटेड एक्सप्रेशंस आते हैं आपके सामने, ठीक है, तो आपको ऐसा नहीं है कि सीधा इसके अंदर वैल्यूज पुट करने का सोचना है, ठीक है ना। आपको थोड़ा सा इसको पहले ध्यान से देखना है, इसमें जो भी टर्म्स आपको दी गई है उन टर्म्स की आप वैल्यूज निकाल करके पुट कर सकते हैं या नहीं। क्लियर है? तो देखिए अल्फा और बीटा इस समीकरण के रूट्स है, तो इसको सेटिस्फाई करेंगे तो यहाँ से आप लिख सकते हो alpha square plus two alpha minus one will be equal to zero. तो यहाँ से देखिए आपके सामने से एक सा एक्सप्रेशन आ रहा है alpha minus one by alpha, तो इसकी वैल्यू आप निकाल सकते हो। इसको अल्फा से डिवाइड कर दो तो ये बन जाएगा alpha minus one by alpha will be equal to two. साथ में देखिए यहाँ पर एक टर्म आ रही है अल्फा प्लस टू, तो अल्फा प्लस टू की वैल्यू भी आप यहाँ से निकाल सकते हैं। यहाँ से अल्फा प्लस टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक अल्फा कॉमन ले लीजिए तो उधर आ जाएगी आपके सामने वन अपॉन अल्फा। और जैसे देखिए आपके सामने ये दोनों वैल्यूज आई है, वैसे ही ये बीटा भी इसका रूट है, तो सिमिलरली आपको बीटा की भी दो वैल्यूज मिलेगी ऐसी, beta minus one by beta जो होगा वो टू के इक्वल आएगा और बीटा प्लस टू की जो वैल्यू होगी वो वन बाई बीटा के इक्वलेंट होगी।
तो ये जो वैल्यूज है सबसे पहले ये आप एक्सप्रेशन में सब्स्टिट्यूट कीजिए ताकि आपका एक्सप्रेशन थोड़ा इजी बन जाएगा, ठीक है। और उसके बाद हम इसमें क्या करेंगे, वैल्यूज पुट करेंगे। तो चलिए बात करते हैं, eight time alpha beta to the power four, इसको एज इट इज रखा। बीटा प्लस टू कितना है हमारा, वन बाई बीटा, तो जैसे ही वहां पर बीटा पुट करेंगे तो ये बन जाएगा वन अपॉन बीटा की पावर फोर। क्लियर है। सिमिलरली यहाँ पर आएगा हमारे सामने eight time beta into alpha की पावर फोर, और अल्फा प्लस टू को हम वन बाई अल्फा पुट करेंगे तो ये बनेगा वन अपॉन अल्फा की power four divide by alpha minus one by alpha कितना है, टू, तो यहाँ पर टू पुट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर, और beta minus one by beta ये भी टू है तो इसकी वैल्यू भी कितनी हो जाएगी, फोर। आगे बात समझ में। चलिए आगे बात करते देखिए इससे ये कट जाएगा, अल्फा की पावर फोर से अल्फा की पावर फोर कट जाएगा और यहाँ से एट कॉमन आ जाएगा, तो एट कॉमन लिया, alpha plus beta divide by eight, eight से एट कट गया तो देखिए कितना सिंपल बन गया। अल्फा प्लस बीटा निकालना है और सम ऑफ रूट की अगर हम बात करें यहाँ से minus b by a, so that will be two, so minus two आपका क्या होगा, आंसर होगा। और इसके करस्पॉन्डिंग इस क्वेश्चन का आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर वन। क्लियर है बच्चों। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है कि एक पैराग्राफ है, आपको इस पैराग्राफ के अंदर एक क्वेश्चन यहाँ पर है, एक क्वेश्चन आगे आएगा, ठीक है। इस तो इस पैराग्राफ को हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। तो चलिए बात करते हैं। आपको एक n डिग्री का समीकरण दिया गया है, इक्वेशन दी हुई है x की power n plus five x square plus seven x minus two equal to zero. इसके रूट्स है alpha one, alpha two up to alpha n, इसके n रूट्स है। और साथ में आपको ये भी दिया हुआ है कि n will be greater than और इक्वल टू फाइव, मीन्स ये जो आपके सामने समीकरण है, इक्वेशन है, इसकी डिग्री हमेशा पाँच या पाँच से ज़्यादा है। और एक आपको यहाँ पर समीशन की टर्म दी हुई है, S K will be equal to summation of I equal to one to n alpha I की पावर के। और इसी के करस्पॉन्डिंग फिर आपको अपने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन के जैसे हम बात करें तो क्वेश्चन देखते हैं और उसमें जिस चीज़ की जरूरत होगी हम उसको निकालने की कोशिश करेंगे। तो आपसे पूछा गया है एस टू। सो एस टू का क्या मतलब हुआ, एस टू का मतलब ये हुआ कि आपको वहाँ पर के की जगह पे टू पुट करना है और जब समीशन को आप ओपन करेंगे तो आपको मिलेगा अल्फा वन का स्क्वायर प्लस अल्फा टू का स्क्वायर प्लस अल्फा थ्री का square up to so on alpha n का होल स्क्वायर।
अब देखिए जब आप इसको टर्म को सॉल्व करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको क्या बनेगा, तो देखिए जब भी आप स्क्वायर की टर्म्स होती है, ठीक है, और उसको अगर आपको क्योंकि सम और प्रोडक्ट में कन्वर्ट करना है, ठीक है, तो इसको हम सबसे पहले लिखेंगे समीशन ऑफ अल्फा आई का होल स्क्वायर। इसका मतलब क्या हुआ, alpha one plus alpha two plus alpha three up to alpha n, ठीक है ना, इन सारी टर्म का square and minus two time summation of या summation of alpha I alpha I plus one, या ऐसे कहे कि दो दो के जो जितने भी प्रोडक्ट आपके सामने पॉसिबल होंगे, अल्फा आई अल्फा जे, ठीक है ना, दो दो के जो भी पॉसिबल प्रोडक्ट होंगे उन सबको हम यहाँ से क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। लेकिन देखिए इस इक्वेशन में अगर हम देखें तो इसके अंदर जो सम ऑफ रूट आएगा कितना, समीशन ऑफ अल्फा आई कितना आएगा, तो वो आएगा आपका जीरो। क्यों? क्योंकि इसके अंदर x की पावर n minus one का जो कोएफिशिएंट है आपका वो कितना है, वो है ही नहीं, है ही नहीं। इसका मतलब ये हो गया कि इसका सम कितना हो गया, जीरो। और ऐसे ही दो दो का जो भी प्रोडक्ट होगा अल्फा आई अल्फा जे, ठीक है ना, ये भी कितना होगा, ये भी जीरो होगा। अच्छा, हमें ये कैसे पता चलेगा कि हो सकता है कि n की वैल्यू यहाँ पर थ्री हो जाए तो, तो आप कहेंगे कि सर आंसर आ जाएगा माइनस फाइव इसका और इसका आ जाएगा सेवन, लेकिन ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि आपको साथ में ये कंडीशन दी हुई है कि n will be greater than और इक्वल टू फाइव। इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर आपको कम से कम x की पावर फाइव की टर्म मिलेगी और x की पावर फाइव की टर्म मिलेगी तो x की पावर फोर का टर्म जीरो होगा और x cube की टर्म जीरो होगी। एटलीस्ट ये दो तो आपको हमेशा जीरो मिलेंगे और इस क्वेश्चन में हमें इन दो ही चीज़ों की ज़रूरत है, बाकी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। तो ये भी जीरो होगा और माइनस टू टाइम ये भी क्या होगा, जीरो। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, जीरो। क्लियर है बच्चों? तो ये था आपका पैसेज का पहला क्वेश्चन। इसी तरीके से इसके अंदर एक क्वेश्चन और है, ठीक है, तो चलिए उसके बारे में देखते हैं। और इस क्वेश्चन में देखिए आपको क्या दिया गया है, इस बार आपको निकालना है एस हंड्रेड। तो इस बार आपको लग रहा होगा कि दिक्कत होगी क्योंकि एस टू में तो बहुत इजीली हमने फॉर्मूला लगा दिया था, ठीक है, बट यहाँ पर हम इसके अंदर फॉर्मूला कैसे लगाएंगे, क्या करेंगे, तो देखिए ये भी हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन आया है तो ये भी सॉल्व होगा और किसी न किसी प्रोसेस के थ्रू ही सॉल्व होगा। एस हंड्रेड का मतलब ये हुआ आपके सामने अल्फा वन की पावर हंड्रेड प्लस अल्फा टू की power hundred up to so on alpha n की पावर हंड्रेड। अब देखिए इसको हम उस तरीके से कन्वर्ट तो नहीं कर सकते जैसे अभी किया था, लेकिन एक तरीका इसमें लगा सकते हैं, क्योंकि देखिए alpha one alpha two alpha n इसके रूट्स है ना, तो इसको सेटिस्फाई करेंगे तो यहाँ से अल्फा वन की पावर एन, ठीक है, अल्फा वन की पावर एन जो होगा वो कितना आ जाएगा, वो आपके सामने आ जाएगा minus five time alpha one square minus seven alpha and plus two इसके इक्वल हो जाएगा क्योंकि इसको सेटिस्फाई करेगा। हमें चाहिए कितना, हमें चाहिए अल्फा वन की पावर हंड्रेड, तो इसमें आप एन की वैल्यू हंड्रेड पुट कर दें, तो जैसे ही एन की वैल्यू हंड्रेड पुट करेंगे ये आ जाएगा माइनस का five time alpha one square minus seven alpha plus two. जैसे ही अल्फा वन आया है वैसे ही आपके सामने अल्फा टू आएगा, बस आपको यहाँ पर अल्फा वन की जगह पर अल्फा टू पुट करना पड़ेगा। तो ये सेम टर्म आपके सामने यहाँ बन जाएगी, माइनस फाइव टाइम अल्फा टू का whole square minus seven time alpha two and plus two, और ऐसे ही आपका आगे चलता रहेगा। क्लियर है? फिर से देखिए आपके सामने वैसी ही एक्सप्रेशन बनेंगे, एक आपके सामने स्क्वायर वाला एक्सप्रेशन बनेगा, alpha one square plus alpha two square up to alpha hundred का एन का square minus seven time alpha one plus alpha two plus alpha n, और देखिए ये एक साथ में आएगा टू टू टू, ये कांस्टेंट आएगा, तो ये कितनी बार आएगा, टू टाइम हंड्रेड, क्योंकि एन की वैल्यू कितनी है हमारी हंड्रेड, टोटल यहाँ पर कितनी हंड्रेड टर्म्स है। क्लियर है? चलिए ये हम लास्ट क्वेश्चन में निकाल चुके हैं, इसका सम कितना आया था zero, minus five time zero, minus seven time sum of root हमने लास्ट क्वेश्चन में यहाँ पर यूज किया था, यहाँ से हमने डिस्कस किया था कि सम ऑफ रूट की वैल्यू क्या होगी जीरो, तो इसका सम भी कितना है जीरो, और ये आपके सामने कितना आ जाएगा टू हंड्रेड। तो पहली दोनों टर्म्स जीरो होगी और ये कितना हो गया टू हंड्रेड। तो इस तरीके से हमारा इसका जो आंसर होगा वो कौन सा ऑप्शन होगा, वो ऑप्शन टू करेक्ट होगा, और इसका सम कितना आ जाएगा टू हंड्रेड। क्लियर है? तो देखिए क्वेश्चन को देख के घबराना नहीं है कि पावर हंड्रेड आ गई तो कैसे निकालेंगे, क्योंकि देखिए क्वेश्चन में इसीलिए आपको ये टर्म साथ में दी है, ठीक है, ताकि आप अगर कोई भी हायर पावर आए तो इसमें पुट करके वो सारी वैल्यूज यहाँ से क्या कर सको, निकाल सको। ठीक है, क्वेश्चन के अंदर जो डेटा दिया हुआ होता है उन डेटा को बहुत ही ध्यान से देखिए और देखिए कि किस तरीके से उसको क्वेश्चन में यूज करना है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नेक्स्ट पैसेज का, और इसके अंदर देखिए आपको क्या दिया गया है और क्या निकालना है। तो क्वेश्चन में आपको एक फंक्शन दिया गया है एफ ऑफ एक्स, ठीक है, और ये क्वाड्रेटिक फंक्शन है, इसके जीरोज है अल्फा एंड बीटा, पॉलिनोमियल है। तो आपको क्या करना है, one plus alpha into one plus beta का अधिकतम मान निकालना है, ठीक है, the maximum value of one plus alpha into one plus beta. तो चलिए बात करते हैं, जो निकालना है उसी के बारे में देखते हैं। इसको सिंप्लीफाई किया तो हमें मिला one plus alpha plus beta and plus alpha beta. इसकी हमें मैक्सिमम वैल्यू चाहिए, तो इसके अंदर वैल्यूज पुट करते हैं तब हमें पता चलेगा कि हमें करना क्या है। तो सम ऑफ रूट की वैल्यू पुट कीजिए, इसके अंदर कितनी आ रही है, one plus alpha plus beta कितना होगा, minus b by a, b की वैल्यू है माइनस ट्वेल्व, तो माइनस माइनस प्लस ट्वेल्व हो जाएगा, एंड डिवाइड बाई ए की वैल्यू है three time mod over a square minus three a minus two और प्लस फोर।
ठीक है, ये हो गया आपका sum of root alpha plus beta. ऐसे ही प्रोडक्ट ऑफ रूट आपको देखना है। प्रोडक्ट ऑफ रूट होगा आपका four divide by three time mod over a square minus three a minus two plus four. अब देखिए हमें पूछा गया है कि इस एक्सप्रेशन की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, इसका अधिकतम मान क्या होगा। तो ये अधिकतम कब होगा, देखिए दोनों के अंदर डिनोमिनेटर वाली टर्म सेम है, ठीक है, तो इसका मान अधिकतम तब होगा जब इसका डिनोमिनेटर कैसा होगा, न्यूनतम होगा। और डिनोमिनेटर न्यूनतम कब होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर मॉडुलस लगा हुआ है, तो मॉडुलस की वैल्यू न्यूनतम कब होती है, जब भी उसका ग्राफ को आपका एक्स एक्सिस के पास में रहेगा, या हो सकता है कि एक्स एक्सिस के ऊपर आ सकता है, क्योंकि मॉडुलस कभी नेगेटिव तो हो नहीं सकता। तो इसका मीनिंग ये, ऐसा भी आपको नहीं करना है, जैसे इस क्वेश्चन में अगर आप डायरेक्ट करेंगे तो आपका काम चल जाएगा, लेकिन आपका हमेशा सही नहीं आ पाएगा आंसर, तो ध्यान रखिएगा। आपको क्या करना है, आपको ये देखना है कि इस क्वाड्रेटिक की मिनिमम वैल्यू क्या हो सकती है, क्योंकि फिलहाल इस क्वाड्रेटिक का जो डिस्क्रिमिनेंट आ रहा है वो पॉजिटिव आ रहा है, तो जैसे ही आप इस पर मॉडुलस लगाएंगे तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू आएगी वो इन्हीं पॉइंट्स पर आएगी और वो कितनी होगी, जीरो होगी। तो यहाँ पर तो आप इस मॉडुलस को जब जीरो करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा और सही होगा। लेकिन देखिए बच्चों हमेशा सही नहीं आएगा, क्योंकि अगर आपका क्वाड्रेटिक का ग्राफ ऐसा होता, आपके सामने क्वाड्रेटिक अगर ऐसी होती तो फिर मिनिमम वैल्यू जीरो नहीं होती, फिर मिनिमम वैल्यू आपकी ये वाली होती, इस पॉइंट पर जो y की वैल्यू आती ये मिनिमम होती। क्लियर है? तो बट यहाँ पर इस क्वेश्चन में तो इसके रूट्स पॉजिटिव है तो इसकी मिनिमम वैल्यू जीरो ही होगी। तो इसको जब आप जीरो पुट करेंगे तो यहाँ से देखिए आपको कितना मिलेगा, one plus twelve divide by three time zero plus four and plus four divide by three into zero plus four. तो देखिए कितना आ रहा है, ट्वेल्व से ट्वेल्व कट जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा आपके सामने टू, वहाँ पर फोर से फोर कट जाएगा one by three. So two plus one by three that will be equal to seven by three. तो ये आपका जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। तो option number two will be correct. Clear है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है, देखो इसी पैसेज का पार्ट है और इसके अंदर आपसे फिर से एक क्वेश्चन पूछा गया है और इस बार आपको थोड़ा सा क्वेश्चन में डेटा ज़्यादा दिया हुआ है, उसके करस्पॉन्डिंग क्वेश्चन को सॉल्व करना है। क्या करना है देखिए, पैसेज वही है जो पहले था, तो क्वेश्चन देखते हैं। If the maximum value of f of x is g of a then minimum value of g a कितनी होगी। तो देखो बच्चों ध्यान से करना, एफ एक्स की मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है पहले तो आपको जीरो से टू के बीच में, तो जीरो से टू के बीच में इसकी मैक्सिमम वैल्यू कौन से पॉइंट पर होगी ये अभी हमें पता नहीं है। क्लियर है? तो हम पता करते हैं कि किस बिंदु पर, किस पॉइंट पर इसकी मैक्सिमम वैल्यू आएगी, और वो कैसे पता चलेगा, वो पता चलेगा हमें इसके वर्टेक्स से। ठीक है, इसका वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट कितना होता है, minus b by two a.
ठीक है, तो इसके बारे में बात करते हैं। माइनस बी कितना होगा, देखिए बी की वैल्यू कितनी है यहाँ पर माइनस ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा आपका twelve divide by two into three that is six, और साथ में आपका आएगा mod of a square minus three a minus two plus four. देखो इसको जब आप सिंप्लीफाई करोगे तो आपको मिलेगा one, two divide by mod over a square minus mod over a square, एक सेकेंड, हाँ देखिए क्या आएगा, ट्वेल्व डिवाइड बाई सिक्स टू हो जाएगा, mod over a square minus three a minus two plus four. तो इसके जो एक्स कोऑर्डिनेट का जो वर्टेक्स होगा ना, उसकी वैल्यू हमेशा ये जीरो या जीरो से बड़ा होगा, अभी हमने लास्ट क्वेश्चन बात की थी, तो ये हमेशा फोर से बड़ा होगा, और फोर से बड़ा होने का मतलब ये हो गया कि इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो हमेशा वन बाई टू से छोटा होगा और साथ में जीरो से बड़ा भी होगा। ठीक है, क्योंकि मैक्सिमम ये कितना हो सकता है, नेगेटिव कभी नहीं हो सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा ये बहुत बड़ा अगर नंबर हो भी गया तो भी ये कितना आ सकता है, जीरो के अराउंड आ सकता है। क्लियर है। और इसका देखिए एक्स कोऑर्डिनेट अगर जीरो से वन बाई टू के बीच में, इसका क्या मीनिंग हुआ कि इसका जो ये ग्राफ होगा, ठीक है, जैसा भी बनेगा, ठीक है ना, इसका जो ये एक्स कोऑर्डिनेट होगा ये कहाँ से कहाँ वेरी कर सकता है आपका, ये जीरो से वन बाई टू के बीच में वेरी कर सकता है। ठीक है, तो हम मान लेते हैं कि फॉर एग्जाम्पल ये अगर देख अगर जीरो पर होगा तब तो आपको वैसे ही पता चल जाएगा कि जीरो पर अगर हुआ तो मैक्सिमम वैल्यू कहाँ पर आएगी, टू पर आएगी। लेकिन अगर जीरो पर ना होकर के अगर हम ये भी मान लें कि ये वन बाई टू पर है हमारा वर्टेक्स, ठीक है, तो भी देखिए जो ग्राफ होता है हमारा क्वाड्रेटिक का वो सिमेट्रिक होता है हमेशा। ठीक है, वन बाई टू से इधर तो जाना है हमें टू तक और इधर आना है हमें जीरो तक, तो वन बाई टू के जीरो ज़्यादा पास में होगा और टू बहुत ज़्यादा आगे होगा। तो जीरो पर तो वैल्यू आपको यहीं कहीं मिलेगी आसपास, लेकिन टू पर आपको वैल्यू काफ़ी ऊपर जा करके मिलेगी। तो इसको पूरे एनालिसिस को अगर हम देखते हैं तो हमें ये पता चल रहा है, इस, क्योंकि ये जीरो से वन बाई टू के बीच में है, तो हमें ये पता चलेगा कि इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू आएगी वो कौन से पॉइंट पर आएगी, वो x इक्वल टू टू पर आएगी। अब आपका क्वेश्चन बहुत सिंपल हो चुका है, आपको ये पता चल गया कि maximum value x equal to two पर है, तो इसके बाद में आप जी ऑफ ए की मिनिमम वैल्यू आराम से निकाल सकते हैं। सो चलिए बात करते हैं कि इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी आएगी। चलिए, सो सबसे पहले आप निकालें इसकी maximum value g of a कितना आ रहा है, तो इसके अंदर x को टू पुट कर दीजिए इक्वेशन में, x को टू पुट करेंगे तो आएगा four into three that is twelve time mod over a square minus three a minus two plus four, ठीक है ना, ये बार थ्री था और x को हमने टू पुट किया तो ये हो गया मिलके ट्वेल्व। यहाँ पर जब आप पुट करेंगे टू तो ये हो जाएगा minus twenty four and plus four.
ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमें इसकी मिनिमम वैल्यू निकालनी है। तो इसकी मिनिमम वैल्यू कब होगी, जब ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और इसकी वैल्यू जीरो होगी तो ये हो जाएगा ट्वेल्व इंटू जीरो प्लस फोर और यहाँ से माइनस ट्वेंटी, तो कितना आएगा forty eight minus twenty that is twenty eight. ठीक है, तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, ट्वेंटी एट। लेकिन ध्यान रखें, ऐसा नहीं है कि आप इसमें x equal to zero put कर दो और उसमें आपको ट्वेंटी एट से छोटा नंबर मिल जाए, ठीक है, और आपको लगे कि वो न्यूनतम होगा, तो ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि पहले हमें एफ ऑफ एक्स की मैक्सिमम वैल्यू जो होगी ना, वो जो एक्सप्रेशन आएगा उसकी मिनिमम वैल्यू निकालनी है। ठीक है, अगर आप इसको मैक्सिमम नहीं निकाल के अगर आप इसको कुछ और निकाल लेते हो, ठीक है, तो हो सकता है कि आपको आंसर 28 से कम मिल जाए, लेकिन फिर जो आपसे क्वेश्चन में जो पूछा गया है उस चीज़ का आंसर नहीं आ पाएगा। क्लियर है? तो इस तरीके से सबसे पहले तो आपको इसमें ये देखना है कि किस बिंदु पर ये मैक्सिमम होगा एफ ऑफ एक्स, और जब आपको वो बिंदु पता चल जाए तो वो इसके अंदर पुट कीजिए, और जैसे ही इसमें पुट करेंगे तो पुट करने के बाद में हमें पता चलेगा कि इसका जो आंसर आएगा वो कितना आ रहा है, 28। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए हमारा। अब देखिए हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस चालू हो चुके हैं, ठीक है, तो जो भी हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है ना, उसके अंदर ये भी ध्यान रखेंगे कि आ, हमारा जो आंसर है वो एक से ज़्यादा आ सकता है। क्लियर है? तो जितने भी क्वेश्चन है सारे क्वेश्चंस के अंदर हमें क्या करना है, आ, आपको ये ध्यान में रखते हुए क्वेश्चनों को सॉल्व करना है कि ये मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चन है, और ऐसा भी जरूरी नहीं है कि एक से ज़्यादा होंगे, ऐसा भी हो सकता है किसी क्वेश्चन का एक ही आंसर हो। तो चलिए बात करते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, आपको एक क्वाड्रेटिक दी हुई है x square minus lambda x plus four equal to zero, और आपको ये बोला गया है कि this is half of the square of the other root, इसका एक रूट है वो दूसरे के स्क्वायर का आधा है, then possible values of lambda क्या होगी। तो क्लियर है, आप क्वेश्चन को देख लीजिए ध्यान से, नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। हमें क्वाड्रेटिक दी हुई है x square minus lambda x plus four और बोला गया है कि इसका एक रूट दूसरे के स्क्वायर का आधा है। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, और यहाँ पर हमें इक्वेशन क्या दी हुई थी पहले उसको लिख लेते हैं। वो हमारे हमारे पास में इक्वेशन थी x square minus lambda x plus four equal to zero, और हमें ये बोला गया था कि अगर इसका एक रूट अल्फा है तो दूसरा रूट इसके स्क्वायर का आधा है, ये क्वेश्चन में बोला गया है। तो चलिए बात करते हैं, यहाँ से प्रोडक्ट ऑफ रूट कितना आएगा, अल्फा क्यूब बाई टू जो होगा वो फोर के इक्वल है, तो अल्फा क्यूब की वैल्यू होगी एट, और सम ऑफ रूट कितना होगा, सम ऑफ रूट होगा लेमडा जो होगा alpha plus alpha square by two.
लेकिन देखिए ध्यान से, यहाँ से हम गलती क्या करते हैं, हम सीधी अल्फा की वैल्यू टू निकाल के इसमें पुट कर देते हैं, लेकिन क्योंकि देखिए ये क्यूबिक इक्वेशन है तो इसके कितने रूट्स होंगे, इसके तीन रूट्स होंगे। क्लियर है? और इसके तीन रूट्स को हम ऐसे भी निकाल सकते हैं, आप अल्फा बाई टू का whole cube will be equal to one लिख सकते हो इसको। तो वन के क्यूब रूट निकाल के आप यहाँ से काम चला सकते हैं। तो अल्फा बाई टू के तीन रूट्स होंगे और वो होंगे वन के क्यूब रूट जो होते हैं वन ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर। तो अल्फा की जो वैल्यूज आएगी हमारे सामने वो आएगी टू, टू ओमेगा और टू ओमेगा स्क्वायर। ये कॉम्प्लेक्स नंबर में पढ़ते हैं हम लोग कि वन के जो क्यूब रूट होते हैं वो क्या होते हैं, वन ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर। तो अल्फा की ये तीनों वैल्यू जब आप यहाँ पुट करेंगे तो देखेंगे कि लेमडा की क्या वैल्यूज आ रही है। तो यहाँ से आपको देखिए जब टू पुट करेंगे तो आपको मिलेगा two plus four by two, so that is four. तो एक तो लेमडा की वैल्यू फोर आएगी और साथ में ही आप जब इसमें टू ओमेगा या टू ओमेगा स्क्वायर पुट करते हैं तो क्या आ रहा है, देखिए टू ओमेगा पुट करेंगे तो आएगा two omega plus four omega square by two, two common आ जाएगा तो यहाँ पर बनेगा ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर जो कितना होता है माइनस वन होता है ना, one plus omega plus omega square zero होता है तो इसकी वैल्यू माइनस वन होगी। तो लेमडा की जो दूसरी वैल्यू आएगी वो आ, आपकी आएगी माइनस टू। सिमिलरली अगर आप टू ओमेगा स्क्वायर पुट करेंगे तो भी आपको यही वैल्यू मिलेगी। देखिए two omega square plus four omega की पावर फोर डिवाइड बाई टू, तो यहाँ से भी टू कॉमन लेने के बाद आपको मिलेगा ओमेगा स्क्वायर प्लस ओमेगा, जिसको माइनस वन पुट करने से आपके सामने कितना आएगा माइनस टू। सो लेमडा की दो वैल्यूज आएगी, एक तो माइनस टू और एक फोर। और हम गलती क्या करते हैं, हम सीधा यहाँ से अल्फा को टू पुट करके यहाँ से सिर्फ एक ही आंसर निकाल लेते हैं फोर। लेकिन ध्यान रखिए क्योंकि क्यूबिक इक्वेशन है तो एक रूट नहीं, इसके तीन रूट होंगे और वो तीनों रूट जब आप इसमें पुट करोगे तो आप देखोगे कि इस तरीके से आपको लेमडा की दो वैल्यूज मिलेगी, एक फोर और एक माइनस टू। तो इस तरीके से आपका जो क्वेश्चन था, ठीक है, इसके दो आंसर आएंगे, एक तो फोर आएगा और दूसरा आपका क्या होगा, माइनस टू होगा। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दिया गया है कि एक इक्वेशन है x square minus six a x plus two minus two a plus nine a square will be equal to zero, has both roots are real and distinct and have at least value will be three, then the set of values of a contain. क्या है देखिए, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट पॉजिटिव है, मीन्स इस तरीके का ऊपर की तरफ खुलता हुआ आपका एक ग्राफ बनेगा। इसके जो दोनों रूट्स है वो रियल और डिस्टिंक्ट है, मीन्स एक्स एक्सिस को दो बार कट करेंगे और उनकी वैल्यू एटलीस्ट थ्री है। इसका मतलब ये हुआ कि थ्री वाला जो पॉइंट होगा वो रूट्स के इधर होगा, क्योंकि इनकी वैल्यू थ्री या थ्री से ज़्यादा है। क्लियर है? तो जो थ्री वाला जो पॉइंट होगा वो आपका यहाँ पर होगा।
तो इसके करस्पॉन्डिंग आपको देखना है कि ए की पॉसिबल वैल्यूज क्या-क्या हो सकती है। तो देखिए हम इस ये कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं कि अगर दोनों रूट्स किसी नंबर के से बड़े होते हैं तो हमें क्या कंडीशंस लगानी होती है, ठीक है, और हम वहाँ से कैसे आंसर निकाल सकते हैं। अच्छा, एटलीस्ट थ्री बोला गया है, इसका मतलब ये हो गया कि थ्री वाला जो पॉइंट है हमारा वो इस वाले पॉइंट पर भी हो सकता है। क्लियर है? और इस पॉइंट पर जब होगा हमारे पास में थ्री, इसका मतलब ये होगा कि एफ ऑफ थ्री यहाँ भी हो सकता है या थ्री वाला पॉइंट आपका इसके कहीं पर भी पीछे हो सकता है। क्लियर है? तो चलिए बात करते हैं, सबसे पहले इसका डिस्क्रिमिनेंट निकालते हैं। तो डिस्क्रिमिनेंट कितना आएगा, डिस्क्रिमिनेंट कैसा होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो। तो वहाँ से मिलेगा आपको thirty six a square minus four time a की वैल्यू वन है, two minus two a plus nine a square will be greater than zero. तो देखिए थर्टी सिक्स ए स्क्वायर और ये तो कट जाएगा क्योंकि बाहर माइनस फोर है तो माइनस थर्टी सिक्स बन जाएगा, और यहाँ से आपको मिलेगा minus eight plus eight a will be greater than zero. So eight a will be greater than a, so a will be greater than one. ये आपके सामने पहली कंडीशन है। क्लियर है? ऐसे ही हम दूसरी कंडीशन लगाएंगे। दूसरी कंडीशन किस पे लगाते हैं, दूसरी कंडीशन लगाते हैं इसके वर्टेक्स के x coordinate minus b by two a पे, ठीक है ना। ये कैसा होना चाहिए, ये थ्री से बड़ा होना चाहिए। तो जब आप इसमें कंडीशन लगाएंगे तो देखिए आपको क्या मिल रहा है, minus b by two a क्या होना चाहिए, थ्री से ग्रेटर होना चाहिए। So minus b by two a जब थ्री से बड़ा होगा तो माइनस बी कितना है यहाँ पर, six a divide by two into a की value one will be greater than three. तो यहाँ से भी हमें यही कंडीशन मिलेगी, a will be greater than one. तो अभी तक देखिए दोनों से हमें एक सेम कंडीशन मिली है, और वो क्या है कि ए मेरा वन से बड़ा होना चाहिए। और अगर मैं सारे ऑप्शंस को देखूं तो सभी के अंदर देखिए ए वन से बड़ा है, ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है जिसके अंदर ए वन से छोटा हो। लेकिन अभी भी हमारी एक कंडीशन बची हुई है, ठीक है ना, और वो कंडीशन हम देखते हैं कि क्या होगा। देखो, और वो कंडीशन क्या होगी, वो होगी कि एफ ऑफ थ्री पर जो वैल्यू है हमारी इस फंक्शन की वो कैसी होनी चाहिए, वो ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए, क्योंकि थ्री वाला जो पॉइंट है वो इस रूट के इधर आ रहा है, तो या तो ये इसको ऊपर कट करेगा, और अगर इस पॉइंट पर हुआ तो उस केस में क्या हो सकता है, जीरो हो सकता है। तो ये कंडीशन जब हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे तो देखिए हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा नाइन माइनस थ्री पुट करेंगे तो ये होगा eighteen a plus two minus two a plus nine a square will be greater than और इक्वल टू जीरो। इस क्वाड्रेटिक को सॉल्व करते हैं, देखिए कितना आ रहा है। तो यहाँ से आपको मिलेगा nine a square माइनस ट्वेंटी ए और साथ में आपको मिलेगा plus eleven will be greater than और इक्वल टू जीरो। इसको आप फैक्टराइज कर सकते हो, ठीक है। इसको फैक्टराइजेशन करेंगे तो देखिए कितना आएगा, eleven into nine ninety nine, so ninety nine के दो फैक्टर्स इलेवन और नाइन ही होंगे, तो आपको मिलेगा nine a square minus nine a minus eleven a plus eleven will be greater than equal to zero. यहाँ से नाइन ए कॉमन आएगा तो आपको मिलेगा ए माइनस वन, और यहाँ से माइनस का इलेवन कॉमन आएगा तो यहाँ से मिलेगा आपको ए माइनस वन। तो इस तरीके से आपके दो फैक्टर्स आए, ए माइनस वन और nine a minus eleven will be greater than और इक्वल टू जीरो। क्लियर है? चलिए बात करते हैं। नंबर लाइन पर हमें दो पॉइंट्स है, एक है वन और दूसरा है इलेवन बाई नाइन। और ये कैसा होना चाहिए, जीरो या जीरो से बड़ा होना चाहिए। दैट मीन्स इधर पॉजिटिव, यहाँ नेगेटिव और इधर फिर से पॉजिटिव। क्लियर है? हमें पॉजिटिव वाला पार्ट चाहिए। तो देखिए क्योंकि एक तो पहले से वन से बड़ा था, ठीक है, तो ये वाला पार्ट तो आपका पूरा क्या हो जाएगा, आंसर में नहीं आएगा, क्योंकि ये तो हमारी पहली कंडीशन थी कि ए वन से बड़ा होना चाहिए। और साथ में यहाँ पर हमारे को एक नई कंडीशन मिली है और वो मिली है कि ये इलेवन बाई नाइन से लेकर के कहाँ तक होना चाहिए, इन्फिनिटी के बीच में होना चाहिए। तो इसके करस्पॉन्डिंग जब आप देखेंगे तो आपका पहला आंसर सही होगा थ्री से फाइव, टू से फोर भी सही होगा और फोर से फाइव भी सही होगा। लेकिन ये ऑप्शन आपका सही नहीं होगा क्योंकि आपकी ऑल ओवर कंडीशन आ रही है इलेवन बाई नाइन जो वन से बड़ा नंबर है, ठीक है। तो अगर इलेवन बाई नाइन से बड़ा है तो ऐसा जरूरी नहीं है कि वो वन से थ्री के बीच में आए, ठीक है, क्योंकि इलेवन बाई नाइन इस इंटरवल के आ, एक बीच वाले पॉइंट से स्टार्ट होगा, ठीक है ना। ये पूरा का पूरा सेट आपका उस इंटरवल में नहीं आएगा इलेवन बाई नाइन से इन्फिनिटी के बीच में। क्लियर है? तो इस तरीके से देखिए आपको लोकेशन ऑफ रूट्स के जो क्वेश्चंस आते हैं उसमें तीन चीजें निकालनी होती है। एक तो उसका x coordinate minus b by two a पे कंडीशन, दूसरा दूसरा डिस्क्रिमिनेंट पर, और तीसरा आपका आ, वो जो पॉइंट आपको दिया हुआ होता है, चाहे ओरिजिन दिया हुआ हो या कोई दूसरा नंबर दिया हुआ हो, उन तीनों पॉइंट्स पर आपको क्या करनी होती है, अपनी वैल्यूज निकालनी होती है। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपको क्या दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको कंसीडर दी फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, ठीक है, और आपको बताना है कि ये दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट है या इनकरेक्ट है। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले पहले स्टेटमेंट को यहीं पर देख लेते हैं और दूसरे स्टेटमेंट को हम नेक्स्ट स्लाइड के अंदर देखेंगे। तो पहले पहले स्टेटमेंट को देखते हैं। देखिए अल्फा और बीटा पहली इक्वेशन के रूट्स हैं, सॉरी अल्फा एंड बीटा इस दिस एंड दिस के रेस्पेक्टिवली रूट्स है। इसका मतलब ये हुआ अल्फा इसका रूट होगा और बीटा आपका इसका रूट होगा।
क्लियर है? Then the equation this has exactly one root is lies between alpha to beta. तो इसका हमें बताना है कि क्या इसका एक रूट इस इंटरवल में लाई करेगा। अगर इसमें आता है तो ये स्टेटमेंट ट्रू हो जाएगा और इसमें नहीं आता है तो फिर फॉल्स हो जाएगा। तो चलिए बात करते हैं। देखिए अल्फा अगर पहली इक्वेशन का रूट है तो उसमें जब पुट करेंगे a square alpha square plus b alpha plus c जो होगा वो कितना हो जाएगा, वो जीरो हो जाएगा। ऐसे बीटा दूसरी इक्वेशन का रूट है तो इसमें जब पुट करेंगे minus b beta and plus minus c will be equal to कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब देखिए अगर इस क्वाड्रेटिक का एक रूट आपका अल्फा से बीटा के बीच में लाई कर रहा है ना, इसका क्या मीनिंग हुआ कि अल्फा और बीटा जो भी आपके नंबर से, चाहे जो भी बड़ा छोटा होगा, अगर एक पर वैल्यू आपके पास में पॉजिटिव आएगी तो दूसरे पर वैल्यू कैसी होगी, नेगेटिव होगी। क्लियर है? तो जो तीसरा जो तीसरा हमारा एक्सप्रेशन है उसको मैं अगर एफ मान लेता हूं तो f of alpha into f of beta कैसा होना चाहिए, लेस देन जीरो होना चाहिए। अगर ये नेगेटिव आ जाता है that means आपका एक्सप्रेशन ये ट्रू होगा, नहीं तो ये फॉल्स हो जाएगा। अब बात करते हैं कि एफ ऑफ अल्फा क्या होगा। एफ ऑफ अल्फा हमने किसको माना है, इस एक्सप्रेशन को, ठीक है ना, जिसके रूट्स हमसे पूछे बोले गए हैं। तो एफ ऑफ एक्स के अंदर अल्फा पुट करेंगे तो देखिए आपको मिलेगा ए स्क्वायर अल्फा स्क्वायर, साथ में यहाँ पर आएगा two b alpha plus two c, तो वहाँ से टू कॉमन ले लें तो क्या आएगा, बी अल्फा प्लस सी, और साथ में ही हम एफ ऑफ बी बीटा निकालेंगे तो उसकी वैल्यू आएगी ए स्क्वायर बीटा स्क्वायर, और वहाँ से भी टू कॉमन लेंगे तो बी बीटा प्लस सी, ठीक है ना, सेम तरीके की वैल्यूज है। देखो अब देखिए बी अल्फा प्लस सी की वैल्यू कितनी है, minus a square alpha square. तो यहाँ पर जब आप minus a square alpha square put करेंगे तो ये प्लस का और माइनस का टू टाइम, तो ऑल ओवर आपके पास में क्या बचा, minus a square alpha square. और यहाँ पर आप बी बीटा प्लस सी की जगह पर वैल्यू क्या पुट करेंगे, plus a square beta square इस वाले इक्वेशन से। तो ये जब पुट करेंगे तो यहाँ पर ये बन जाएगा plus two time plus one time, so that is three time a square beta square. तो आपके सामने ये जो क्वांटिटी आ रही है देखिए इसमें सारी की सारी स्क्वायर टर्म है और एक नंबर आ रहा है थ्री, जो सब क्या हो सकते हैं, पॉजिटिव हो सकते हैं, ठीक है ना। ये वाली जो क्वांटिटी है ये हमेशा कैसी होगी, पॉजिटिव होगी, और इसके बाहर एक नेगेटिव साइन है, that means ये नंबर कैसा होगा, लेस देन जीरो होगा। और हमें यही चाहिए था कि ये कैसा होना चाहिए, लेस देन जीरो होना चाहिए। अगर ये लेस देन जीरो आ जाता है तो हमारा एक रूट अल्फा से बीटा के बीच में होगा। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा ये पहला स्टेटमेंट है ये कैसा है, ये ट्रू है। क्लियर है? अब बात करते हैं इसके दूसरे स्टेटमेंट के बारे में कि इसका जो दूसरा स्टेटमेंट है वो कैसा होगा। चलिए इसको भी यहीं कर लेते हैं, इसको मिटा देते हैं। पहला क्लियर है सबको, तो दूसरा के बारे में देखते हैं कि दूसरा कितना होगा।
दूसरे स्टेटमेंट में देखिए आपको एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉरी एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है और आपको बताना है कि इसके कितने डिस्टिंक्ट रियल रूट्स होंगे, इसके टोटल कितने रूट्स आ सकते हैं। क्लियर है? तो इसके अंदर आप एलसीएम ले लें। सबसे पहले एलसीएम लेंगे देखिए आपको मिलेगा x minus one, x minus two, x minus three, x minus four आएगा, जो उधर जीरो की तरफ मल्टीप्लाई हो जाएगा। लेकिन इधर आपको इस तरीके की टर्म्स मिलेगी x minus two into x minus three into x minus four पहले वाले के साथ, मीन्स इसके जो डिनोमिनेटर में उस टर्म को छोड़ करके बाकी सारी आ जाएगी। तो टू के नीचे कौन कौन सी आ जाएगी, x minus one, x minus three, x minus four. ऐसे थ्री के नीचे क्या आ जाएगा, थ्री के ऊपर क्या आ जाएगा, x minus one into x minus two into x minus four. और ऐसे ही फोर के ऊपर अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा x minus one, x minus two, x minus three. अब देखिए बात करते हैं, मान लेते हैं कि ये कोई एक फंक्शन है that is f of x. Clear है? तो क्योंकि इसमें तीन तीन चीज़ें आ रही है और हमारे पास में चार पॉइंट है वन टू थ्री फोर, तो इन चारों पर वैल्यूज देखते हैं कितनी आएगी। तो एफ ऑफ वन क्या होगा और वैल्यू क्या है उससे हमें मतलब नहीं, इसका साइन कैसा है उसको देखना है बस। एफ ऑफ वन के लिए देखिए बाकी सारी टर्म्स जीरो आ जाएगी, सिर्फ पहले वाली टर्म आएगी। और इसके अंदर देखिए one minus two negative, one minus three ये भी नेगेटिव और वन माइनस फोर ये भी नेगेटिव। तो ऑल ओवर क्या आया हमारे पास में, एक नेगेटिव नंबर। तो एफ ऑफ वन पर इस एक्सप्रेशन की वैल्यू नेगेटिव होगी। ऐसे ही एफ ऑफ टू निकाला हमने, एफ ऑफ टू में बाकी सारी टर्म्स जीरो हो जाएगी, सिर्फ ये टर्म बचेगी, ठीक है ना। इस टर्म में जब पुट करोगे तो two minus one positive, two minus three negative और टू माइनस फोर नेगेटिव, तो ऑल ओवर क्वांटिटी कैसी आ गई, पॉजिटिव। ऐसे ही एफ ऑफ थ्री निकालेंगे तो एफ ऑफ थ्री के अंदर बाकी सारी टर्म्स जीरो हो जाएगी, सिर्फ ये वाली टर्म बचेगी। इसमें जब थ्री पुट करोगे तो आपको मिलेगा पॉजिटिव, पॉजिटिव और negative, so that will be negative. और ऐसे आप एफ ऑफ फोर निकाल लीजिए, एफ ऑफ फोर के अंदर तीनों क्वांटिटीज पॉजिटिव आ जाएगी, तो फिर से आपको क्या मिलेगा, पॉजिटिव। अब इससे हमें क्या पता चलेगा, देखिए नेगेटिव पॉजिटिव से हमारा जो इसका ये जो एक्सप्रेशन होगा, ठीक है ना, इसकी value x equal to one two three और फोर पर हमें पता है कि उसका साइन कैसा होगा। तो x equal to one पर जैसे क्या होगा, जो भी वैल्यू आएगी वो नेगेटिव में होगी, टू पर वैल्यू पॉजिटिव में होगी, थ्री पर वैल्यू नेगेटिव में होगी और फोर पर वैल्यू पॉजिटिव में होगी। क्लियर है? और जब आप इन, क्योंकि एक पॉलिनोमियल इक्वेशन है, ठीक है, इस पॉलिनोमियल इक्वेशन का जब आप ग्राफ बनाएंगे तो इन पॉइंट्स को आपस में ज्वाइन करेंगे और आपस में जब इस तरीके से ज्वाइन करेंगे तो आपको इसको इस टाइप का ग्राफ दिखाई देगा।
क्लियर है? और क्योंकि ये क्यूबिक इक्वेशन है तो इसके मैक्सिमम तीन रूट ही आ सकते हैं। और यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है कि इसका जो ग्राफ है वो एक्स एक्सिस को कितने पॉइंट्स पे कट कर रहा है, तीन पॉइंट्स पे कट कर रहा है। That means इस इक्वेशन के हमारे पास में कितने डिस्टिंक्ट रियल रूट्स होंगे, इसके तीन डिस्टिंक्ट रियल रूट होंगे। तो ये स्टेटमेंट भी हमारा क्या होगा, ट्रू होगा। क्लियर है? तो इस तरीके से हम देख रहे हैं कि हमारे जो दोनों स्टेटमेंट्स है वो क्या है, करेक्ट है, और दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर टू करेक्ट होगा। S one is true and S two is also true. लेकिन देखिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चनों में दिया हुआ है, लेकिन इसका एक ही ऑप्शन करेक्ट होगा। तो जो मैंने पहले बताया था कि ऐसा जरूरी नहीं कि क्वेश्चन में आपके एक से ज़्यादा ऑप्शन सही हो, हो सकता है कि आपका एक ही ऑप्शन क्या हो, करेक्ट हो। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखो हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया है देखो आपको, if the equation this has exactly one solution for x then possible values of a is r। अगर इस इक्वेशन का एग्जैक्टली एक ही सॉल्यूशन है तो ए की पॉसिबल वैल्यूज क्या क्या हो सकती है, इसके बारे में हमें डिस्कस करना है, इसके बारे में बात करनी है। तो सबसे पहले तो देखिए ये वाली जो टर्म है हमारे पास में ये कैसी है, ये लॉग के अंदर है, तो ये कैसी होनी चाहिए, ये ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए। ठीक है, दूसरी कंडीशन, दूसरी वाली जो टर्म है वो भी लॉग के अंदर है, x plus a plus three, ये भी क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। क्लियर है? ये दोनों कंडीशंस को ध्यान में रखते हुए हमें अपना ए की वैल्यू क्या करनी है, निकालनी है। चलिए आगे बात करते हैं। अब क्योंकि ये लॉग, इस लॉग के को हम उधर लेके जाएंगे तो दोनों लॉग, दो लॉग जब एक दूसरे के इक्वल है, उनका बेस सेम है, तो उसके नंबर अंदर का जो आर्ग्यूमेंट है वो भी क्या होगा, सेम होगा। So x square plus five x हमारे पास में सेम होगा x plus a plus three. तो यहाँ से हमें मिलेगा x square plus four x minus a minus three. Clear है? इसको मान लेते हैं कि ये एक फंक्शन है हमारा एफ ऑफ एक्स। तो देखिए इस फंक्शन का अब हमें एनालिसिस करना है कि एक ही ऐसी कौन कौन सी वैल्यूज होगी जब इस इक्वेशन का एग्जैक्टली एक ही रूट आना चाहिए। ठीक है, तो देखिए कैसे एनालिसिस करेंगे। तो हमारे सामने देखिए यहाँ पर एक कंडीशन थी कि x square plus five x greater than zero. इसका क्या मीनिंग हुआ कि आपकी जो x की जो वैल्यू है वो क्या होनी चाहिए, वो आपकी माइनस फाइव से जीरो के बीच में होनी चाहिए। क्लियर है? सॉरी, x की वैल्यू या तो माइनस फाइव से छोटी होनी चाहिए, जीरो से बड़ी होनी चाहिए, क्योंकि ये क्वांटिटी पॉजिटिव होनी चाहिए। तो इधर पॉजिटिव आएगा, यहाँ पर नेगेटिव, और इधर क्या आएगा, पॉजिटिव। ठीक है, तो x या तो आपका माइनस फाइव से छोटा होगा या जीरो से बड़ा होगा। और साथ में हमें ये भी ध्यान रखना है कि इसके अंदर क्या होना चाहिए, इसका एग्जैक्टली एक ही रूट आना चाहिए, एक से ज़्यादा नहीं आना चाहिए। तो देखिए हमारे सामने क्या क्या पॉसिबिलिटीज बन सकती है इसको देखते हुए। तो सबसे पहले तो देखिए इसका जो आपका जो ग्राफ है वो या तो इस टाइप का हो सकता है, ठीक है, ये यहाँ से माइनस फाइव से भी पास कर सकता है या इसके अंदर से भी आपका पास कर सकता है। क्यों? क्योंकि इस केस के अंदर इसका एग्जैक्टली एक ही रूट आएगा और वो आएगा आपका ये वाला। अब आप कहेंगे कि ये क्यों नहीं होगा, क्योंकि हमारा x माइनस फाइव से जीरो के बीच में है ही नहीं, तो अगर ग्राफ यहाँ पर कट कर गया तो हमें कोई दिक्कत नहीं होगी, उस केस में सिर्फ एक ही रूट होगा, दैट इज अल्फा. क्लियर है बच्चों? दूसरा केस, अगर हमारे सामने ग्राफ ऐसा भी बन जाता है तो भी चलेगा। इस केस में भी क्या होगा, आपका एक ही रूट आएगा और वो आएगा इधर, दैट इज बीटा, क्योंकि दूसरा रूट होगा वो या तो जीरो होगा या माइनस फाइव से जीरो के बीच में बनेगा इस केस में, ठीक है। तो उस केस में यहाँ का जो रूट होगा हमारा, ठीक है ना, वो क्या हो जाएगा, आ, वो इसके बीच में आएगा, जो होगा ही नहीं, तो एक ही रूट होगा, दैट इज बीटा. या फिर तीसरा चौथा केस ऐसा हो सकता है, ठीक है, कि आपका ग्राफ या तो पूरा का पूरा इधर बन जाए, इसको टच कर जाए, और या फिर आपके पास में एक केस ऐसा भी बन सकता है कि पूरा का पूरा ग्राफ आपका इधर बन जाए। तो अब देखिए इन चारों केस के एनालिसिस करते हुए हमें इस क्वेश्चन में एक ही वैल्यूज बतानी है, ठीक है। तो देखिए बीच में जो दो ग्राफ्स बनाए हैं मैंने, उन दोनों के लिए आपको एक सेम कंडीशन से काम चल जाएगा, जिसमें अल्फा और बीटा हम लोगों ने डिस्कस किया था, और उसके बाद में जो बाकी जो दो केस है उनके बारे में डिस्कस करते हैं कि क्या होगा। चलिए, सो इस केस के लिए आपको क्या करना है, देखिए अगर हम बात करें कि ये वाला जैसे हमारे सामने ग्राफ है ये वाला, तो यहाँ पर देखिए एफ ऑफ माइनस फाइव या तो ग्राफ आपका यहाँ से भी पास कर सकता था, या ऐसा भी हो सकता था कि आपका ग्राफ इस पॉइंट से ना पास करके ऐसे भी पास कर जाए तो भी चल जाता। क्लियर है? तो देखिए जब इस पॉइंट से पास करेगा तब तो एफ ऑफ जीरो जीरो होगा, और एफ ऑफ फाइव की वैल्यू क्या होगी हमारे सामने, नेगेटिव होगी। माइनस फाइव की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव। और अगर फॉर एग्जाम्पल ग्राफ आपका यहाँ से पास कर गया तो जीरो पर वैल्यू पॉजिटिव होगी और यहाँ पर वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव। तो ऑल ओवर जो हमने फंक्शन लिया है उसके अंदर क्या कंडीशन आ रही है कि f of zero into f of minus five कैसा होना चाहिए, लेस देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए। एफ ऑफ जीरो और एफ ऑफ माइनस फाइव का जो प्रोडक्ट है वो क्या होना चाहिए, लेस देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं। देखिए हमारे सामने यहाँ पर ये एक्सप्रेशन था माइनस ए माइनस थ्री, ठीक है, और हमने ये देखा कि ये लेस देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए अकॉर्डिंग टू दी ग्राफ। तो जब ये वैल्यू निकालेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखिए जब जीरो पुट करेंगे तो हमें मिलेगा माइनस ए माइनस थ्री, और जब माइनस फाइव पुट करेंगे तो हमें मिलेगा twenty five minus twenty minus a और minus three will be less than zero, less than और इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से आएगा ए प्लस थ्री और यहाँ से कितना आएगा, यहाँ से आएगा हमारे सामने five minus three that is plus two, so a minus two, ठीक है, माइनस ए और साथ में रहेगा कितना, प्लस टू, तो माइनस साइन कॉमन ले लिया, so that will be less than और इक्वल टू जीरो। तो ए की वैल्यू आ रही है हमारी माइनस थ्री से लेकर के टू के बीच, a belong to minus three to two. अब देखिए आपको जो ऑप्शंस दिए हुए हैं वो minus three, minus one, zero और टू, सारे के सारे ऑप्शंस इसी के बीच में दिए गए हैं। तो ये क्या चारों आंसर्स है या नहीं है? तो ये चारों इसके आंसर्स नहीं है। इसमें हमें एक पॉइंट पर प्रॉब्लम होगी और वो पॉइंट कौन सा है, वो है a equal to minus three. अब हमें कैसे पता चलेगा कि प्रॉब्लम होगी? तो क्योंकि हमने जो जीरो और फाइव वाले पॉइंट पर जब इक्वल टू का जो केस लिया था वो हो भी सकता है और नहीं भी होगा। तो अगर वो नहीं होगा तो फिर यहाँ पर ओपन इंटरवल आएगा, और अगर वो हो सकता है तो फिर क्लोज इंटरवल आएगा। तो आपको वो जो पॉइंट्स है ना, ये जो क्लोज ब्रैकेट वाले जो पॉइंट्स है वहाँ पर आपको चेक करना है कि आपका एग्जैक्टली एक ही रूट आ रहा है या एक से ज़्यादा आ रहा है। तो देखिए जब हम यहाँ पर माइनस थ्री पुट कर रहे हैं तो हमारे इसके जो रूट्स आएंगे वो आएंगे x into x plus four. तो इसके जो दोनों रूट्स आ रहे हैं वो आ रहे हैं जीरो और माइनस फोर, जो पॉसिबल नहीं है क्योंकि हमारे रूट्स क्या थे, या तो माइनस फाइव से छोटे थे या जीरो से बड़े थे, और यहाँ पर तो दोनों ही रूट्स आ रहे हैं, एक जीरो और एक minus four, that means minus three वाला जो है ये हमारा आंसर नहीं होगा। क्लियर है? अब बात कर लेते हैं कि टू वाला, क्योंकि दोनों को चेक करना पड़ेगा। टू वाले को जब आप चेक करेंगे, ए की वैल्यू जब टू होगी तो आपको मिलेगा x square plus four x and minus five. Clear है? तो यहाँ से आपको आपका आंसर मिल जाएगा और वो कितना आएगा देखिए, x minus five into x minus one. ठीक है, तो यहाँ से आपके दो आंसर्स आएंगे, एक माइनस फाइव और दूसरा आएगा आपका वन। ठीक है, तो यहाँ से देखिए माइनस फाइव तो क्योंकि आपका आंसर होगा नहीं, और x इक्वल टू वन इसका एग्जैक्टली एक रूट होगा, तो ये आपके पास में चलेगा, दैट विल बी करेक्ट. तो और ये भी होगा फिर सही है, जीरो भी होगा और माइनस वन ये भी होगा। तो ये तीनों ऑप्शंस आपके क्या हो गए, करेक्ट हो गए। अब रही बात की जो बाकी जो केस था हमारे सामने, जब ग्राफ उसको टच कर रहा था, ठीक है, उस केस में जो आंसर आएगा वो ऑप्शंस में क्यों नहीं दिया, या क्या वहां से कोई आंसर आएगा या नहीं आएगा, तो उस केस से आपका कोई आंसर नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा आप चेक कर सकते हैं। आपकी जो ये क्वाड्रेटिक आई थी, इस क्वाड्रेटिक का जब आप डिस्क्रिमिनेंट जीरो करेंगे, क्योंकि टच तभी करेगा जब डिस्क्रिमिनेंट जीरो होगा, और क्वाड्रेटिक थी क्या हमारी, f of x will be equal to x square plus four x minus a minus three. तो इसका जब आप डिस्क्रिमिनेंट निकालेंगे तो आपको मिलेगा sixteen minus four into four plus four a plus three will be equal to zero. तो यहाँ से आपको मिलेगी ए की वैल्यू माइनस सेवन।
और जब a minus seven होगा तो ये जो क्वाड्रेटिक है आपकी वो क्या बन जाएगी, वो बन जाएगी x square plus four x, ठीक है। जब आप माइनस सेवन पुट करोगे तो यहाँ पर आएगा प्लस फोर, तो आपको जो पॉइंट मिलेगा वो मिलेगा एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर। इसका मतलब ये हुआ कि इसका जब डिस्क्रिमिनेंट जीरो उसी केस में होगा जब ये ग्राफ कहाँ पर टच करेगा, वो x equal to minus two पर टच करेगा। तो माइनस फाइव के इधर कभी टच करेगा नहीं और जीरो के उधर भी ये इसको कभी टच करेगा नहीं, ठीक है। इसलिए आपको ये वाला ऑप्शन नहीं दिया हुआ था जहाँ पर आपका डिस्क्रिमिनेंट जीरो होगा, क्योंकि वो पॉसिबिलिटी तब आएगी जब x आपका कहाँ पर होगा, माइनस फाइव से जीरो के बीच में होगा। क्लियर है बच्चों? तो इसके जो आंसर्स होंगे आपके सामने वो सेकंड, थर्ड और फोर्थ, ये तीनों आंसर्स है और इन तीनों केस में आपको क्या मिलेगा, आपका एग्जैक्टली एक रियल रूट मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया है देखिए हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको दिया हुआ है कि एक इक्वेशन दी गई है और आपको बोला गया है कि इस इक्वेशन के जो सॉल्यूशंस होंगे वो एग्जैक्टली दो होंगे, ठीक है, मोर देन दो होंगे, मोर देन टू होंगे, या मीन्स इस टाइप के आपको एग्जैक्टली वन सॉल्यूशन कब होगा, ये सारी बातें क्लियर दी गई है। तो सबसे पहले देखिए कैसे सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। आपको इसका ग्राफ आना चाहिए बनाना, ठीक है। इस वाले फंक्शन को अगर मैं नाम दे दूं y equal to mod over two x plus three plus mod over two x minus three. अगर आपको इसका डायरेक्ट ग्राफ नहीं आता है तो इसको आप पार्ट्स में ब्रेक करके और आप इसका ग्राफ बना सकते हैं। वैसे देखिए जब भी मॉडुलस के अंदर अगर लीनियर टर्म हो और उनका सम हो तो उसका ग्राफ बनाने का तरीका होता है, आप क्या कीजिए, ये पॉइंट्स लीजिए माइनस थ्री और थ्री बाई टू, ठीक है, और इन पॉइंट्स पर इस फंक्शन की वैल्यू निकाल लीजिए। तो जब इसको minus three by two put करेंगे तो यहाँ पर सिक्स आएगा और यहाँ पर भी कितना आएगा, सिक्स आएगा। फिर आप एक तो इन दोनों पॉइंट्स को आपस में ज्वाइन कर दीजिए, इधर ऊपर चले जाइए, इधर भी ऊपर चले जाइए, और बाकी आप इसको पार्ट्स में ब्रेक कर सकते हैं, ठीक है ना। पार्ट्स में ब्रेक करेंगे तो आपको आपका ऐसा ग्राफ मिल जाएगा। और ये जो पॉइंट है ये कितना है, ये है minus three by two comma six, ये है three by two comma six. और इन लाइंस की अगर स्लोप की हम बात करेंगे तो m इक्वल टू फोर आएगी और यहाँ पर m equal to minus four आएगी, ठीक है, क्योंकि एक बार इन दोनों माइनस साइन के साथ खुलेंगे तो माइनस फोर एक्स आएगा और एक बार प्लस फोर एक्स आएगा, तो सीधी स्लोप आप निकाल सकते हैं। अब जो देखिए आपको आ, हम ऑप्शंस की बात करते हैं और ऑप्शन के करस्पॉन्डिंग देखते हैं कि इसके कितने सॉल्यूशंस होंगे। तो पहला ऑप्शन है मोर देन टू सॉल्यूशन होंगे अगर p zero है। तो देखिए अगर p zero हुआ तो उस केस में आपके पास में जो राइट हैंड साइड का जो ग्राफ है वो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा, अगर आप इसको y ना, डैश नाम दे दें तो वो बन जाएगा सिक्स। अगर p zero हुआ तो वो सिक्स बनेगा और इसका जब ग्राफ बनाएंगे इसके साथ में तो वो इसी के ऊपर यहीं पर कोइंसाइड करेगा और यहीं पर कोइंसाइड करेगा तो इन दोनों के आपस में कितने सॉल्यूशंस होंगे, तो माइनस थ्री बाई टू से लेकर के थ्री बाई टू तक सारे इनके सॉल्यूशंस है। तो आपका पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि मोर देन टू सॉल्यूशन होंगे अगर p zero हुआ तो।
क्लियर है? आगे बात करते हैं, एग्जैक्टली टू सॉल्यूशंस होंगे अगर p माइनस फोर से जीरो के बीच में हुआ या जीरो से फोर के बीच में हुआ। तो देखिए p अगर माइनस फोर से जीरो या जीरो से फोर के बीच में हुआ तो y डैश आपका होगा वो बनेगा पी एक्स प्लस सिक्स, और इसकी ये जो पास करेगा हमारा जब x जीरो होगा तो ये कहाँ से पास करेगा, सिक्स से पास करेगा, मीन्स इस पॉइंट से पास करेगा, sorry x equal to zero यहाँ पर बीच में आएगा तो यहाँ से सिक्स से पास करेगा। क्लियर है? और इसकी स्लोप आप क्या कर रहे हो, या तो फोर से कम कर रहे हो, मीन्स जीरो से फोर का मतलब क्या हुआ, या तो फोर से कम होगी और या माइनस फोर से जीरो के बीच में होगी। तो दोनों ही केस में आपका जो ग्राफ इस पॉइंट से पास होते हुए इससे कम स्लोप का होगा या तो इधर और या फिर आपके सामने इधर होगा इससे कम स्लोप का। तो दोनों ही केस में आप देख सकते हैं कि दो सॉल्यूशन आ रहे हैं, एक इस केस में ये दोनों आ रहे हैं और इस केस में एक ये और एक ये सॉल्यूशन आ रहा है। तो अगर p आपका माइनस फोर से जीरो के बीच में हुआ तो उस केस में आपके सामने एग्जैक्टली दो सॉल्यूशंस होंगे। P की वैल्यू अगर माइनस फोर या फोर हुई तो क्या होगा, तो देखिए p की वैल्यू अगर माइनस फोर या फोर हुई तो उस केस में क्या होगा, उस केस में आपकी ये जो लाइन्स है वो क्या हो जाएगी, ये इन दोनों लाइंस के पैरेलल हो जाएगी और लाइंस आपकी इसी बिंदु से पास करेगी, इसी पॉइंट से। तो आपकी जो लाइन होगी या तो इधर आएगी इसके पैरेलल और या आपकी लाइन इधर से आएगी जो इसके पैरेलल होगी, और इन दोनों के पैरेलल लाइन आ गई तो ये ग्राफ को दोबारा कट नहीं करेगी, ये सिर्फ इसी पॉइंट से पास करेगी और इस पॉइंट से पास करेगी, तो इसका एग्जैक्टली एक ही सॉल्यूशन होगा। आगे बात करें मोर देन टू सॉल्यूशन होंगे अगर p not equal to zero हुआ तो ये तो गलत हो जाएगा, क्योंकि p इक्वल टू जीरो पर आपके सामने क्या आ रहे थे, more more than two solution आ रहे थे। तो जब p जीरो नहीं होगा, और वैसे भी अभी हमने देखा कि p की वैल्यू जब जीरो नहीं है तब कभी एक सॉल्यूशन आ रहा है कभी दो आ रहे हैं, ठीक है ना, मोर देन टू सॉल्यूशंस नहीं आ रहे हैं। क्लियर है बच्चों? तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव मल्टीपल चॉइस का, जिसके वन टू एंड थ्री ये तीनों ऑप्शंस करेक्ट है, ठीक है। और इसका ग्राफ बहुत अच्छे से आप लोग ध्यान में रखिए, ठीक है, बहुत जगह पे ये काम में आता है कि मॉडुलस के अंदर अगर लीनियर फंक्शंस होते हैं तो उसका ग्राफ कैसे बनाया जाता है। क्लियर है? पॉइंट्स पर वैल्यू निकालते हैं, पॉइंट्स को आपस में ज्वाइन करते हैं, इधर भी ऊपर की तरफ बढ़ा देते हैं, इधर भी ऊपर की तरफ बढ़ा देते हैं, और या चाहो तो आप क्या कर सकते हो, इसको ब्रेक करके पार्ट्स में फिर भी आप इसका ग्राफ बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसका ग्राफिकल एनालिसिस आपको अच्छे से आना चाहिए, ठीक है, इसी से आप इस क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर सकते हो। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए हमें क्या दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दिया गया है कि ए बी और सी के अंदर एक इनइक्वलिटी है जो इसको इस तरीके से सेटिस्फाई कर रही है। अल्फा बीटा इसके इमेजिनरी रूट है, काल्पनिक रूट्स है, तो आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो देखिए ए बी सी जीरो से बड़े हैं, दैट मीन सीधी सी बात है कि रियल होंगे, क्योंकि इमेजनरी नंबर्स में कभी भी इनइक्वलिटी नहीं लगती है। और ए बी सी अगर रियल नंबर्स होते हैं तो किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अगर इमेजनरी रूट्स होते हैं तो वो हमेशा पेयर्स में आते हैं। तो इसका एक रूट अगर फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि z1 है, सो रूट्स हमें दिया हुआ है अल्फा एंड बीटा, ठीक है। तो एक रूट अगर इसका x1 plus iota y1 है, ठीक है, तो इसका जो दूसरा रूट होगा वो क्या होगा, वो x1 minus iota y1 होगा। क्लियर है, क्योंकि इमेजिनरी रूट्स हमेशा क्या आते हैं, पेयर में आते हैं। तो अगर हम इन दोनों का मॉडुलस निकालें तो सेम आएगा। देखिए mod alpha equal to mod beta आएगा और वो होगा root over x one square plus y one square. तो एक ऑप्शन तो आपका ये सही हो जाएगा कि मॉड ऑफ अल्फा और मॉड ऑफ बीटा की वैल्यू क्या होगी, सेम होगी। अब बात करते हैं कि मॉड ऑफ अल्फा और मॉड ऑफ बीटा वन से बड़े होंगे या वन के इक्वल है या वन से छोटा है। ये कैसे पता चलेगा, तो ये देखिए आपको ये जो इनइक्वलिटी दी गई है इसकी हेल्प से। अगर हम इस क्वाड्रेटिक के अंदर प्रोडक्ट ऑफ रूट की बात करें अल्फा इंटू बीटा, तो वो कितना होगा, सी बाई ए। और क्योंकि हमें ये क्वेश्चन में दिया हुआ है कि सी ए से बड़ा है, इसका मतलब ये हो गया कि अल्फा इंटू बीटा जो होगा वो वन से बड़ा होगा। क्लियर है, तो इसके मॉडुलस जो होगा वो भी वन से बड़ा होगा और मॉड ऑफ अल्फा और मॉड ऑफ बीटा सेम है तो इसका स्क्वायर वन से बड़ा होगा। तो यहाँ से आपको दिखाई देगा मॉड अल्फा वन से बड़ा है और क्योंकि दोनों सेम है तो मॉड बीटा भी कैसा होगा, वन से बड़ा होगा। तो मॉड अल्फा और मॉड बीटा वन से बड़े हैं तो ऑप्शन टू भी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। और अगर वन से बड़ा है तो फिर वन के इक्वल हो नहीं सकता, और क्योंकि बीटा के अंदर भी वन से बड़ा होगा तो ऑप्शन सेकंड, थर्ड और फोर्थ आपके दोनों क्या हो गए, गलत हो गए हैं। क्लियर है, तो इस तरीके से इसका ऑप्शन पहला और दूसरा सही है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि अल्फा एंड बीटा इस इक्वेशन के रूट्स हैं सच that आपको एक एक्सप्रेशन दिया गया है और हमें बताना है कि इस एक्सप्रेशन के करस्पॉन्डिंग uh, कौन सा ऑप्शन सही है। क्लियर है, सो, चलिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं। सबसे पहले जो इसकी एल एच एस है साइड वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, उसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। और आर एच एस में तो सिर्फ अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू पुट करनी है तो वो हम लास्ट में कर देंगे। सो, इसकी एल एच एस वाली जो साइड है उसको मैं सिंप्लीफाई कर रहा हूँ और वहाँ पर अगर हम देखें so two a square plus alpha plus beta की वैल्यू कहाँ क्या आएगी यहाँ से, ten a square, so that will be ten a square and plus minus four a. ये हमारा पहला फैक्टर होगा। ऐसे दूसरे फैक्टर में पुट करेंगे, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू पुट की सबसे पहले टेन ए स्क्वायर और साथ में दिया हुआ है माइनस टू ए स्क्वायर और साथ में दिया हुआ है प्लस फोर ए।
तो देखिए इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे यहाँ से तो क्या मिलेगा हमें, twelve a square minus four a में से फोर ए कॉमन आ जाएगा, so that will be three a minus one. और यहाँ से भी आपके सामने एट ए स्क्वायर, तो यहाँ से भी फोर ए कॉमन आ जाएगा, सो ये हो जाएगा टू ए प्लस वन। ठीक है, तो इन दोनों को जब हम देखेंगे तो सिक्सटीन ए स्क्वायर और अगर इसको मल्टीप्लाई कर दें तो आपको मिलेगा six a square plus three a minus two a, that is a and minus one, so six a square plus a minus one. अब देखिए हमें इससे क्या फ़ायदा हुआ, ये हमारी एल एच एस है और आर एच एस की अगर हम बात करें तो आर एच एस में थ्री इंटू अल्फा बीटा है और थ्री इंटू अल्फा बीटा के अंदर जब आप अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू पुट करेंगे तो आपको मिलेगा four a square minus a plus one time six a square plus a minus one. तो देखिए दोनों के अंदर एक फैक्टर आपके सामने सेम आ रहा है और वो है six a square plus a minus one. तो इस फैक्टर को हम क्या कर लेते हैं, कॉमन निकाल लेते हैं। तो इसको जब कॉमन निकालेंगे six a square plus a minus one, तो पीछे हमारे पास में लेफ्ट हैंड साइड में बचेगा सिक्सटीन ए स्क्वायर और उन सारी टर्म्स को इधर ले आते हैं तो वो हो जाएगा देखिए माइनस ट्वेल्व ए स्क्वायर, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा थ्री ए और ये प्लस थ्री हो जाएगा आपका माइनस थ्री। तो यहाँ से देखिए जो दूसरी इक्वेशन है इसके जो रूट्स आएंगे वो कैसे आ रहे हैं, तो वो है आपके सामने four a square plus three a minus three. तो इसका डिस्क्रिमिनेंट की अगर हम बात करें तो इसका जो डिस्क्रिमिनेंट आ रहा है वो आ रहा है nine minus sixteen into three, there will be plus forty eight, so this will be fifty seven, जो कि एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है। और अगर ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है that means इसके जो रूट्स होंगे वो कैसे होंगे, इरेशनल होंगे। ठीक है, इसके रूट्स इरेशनल है, इसके रूट्स रेशनल है, क्योंकि ये हमने थोड़ी देर पहले यहाँ पर देखा था, इसको फैक्टराइजेशन फैक्टर आ रहे थे यहाँ पर, इन फैक्टर्स को मल्टीप्लाई करके ये आ रहा था। तो यहाँ से आप देख सकते हो कि इसके दो रूट्स होंगे, एक वन बाई थ्री और दूसरा minus one by two. Clear है? तो इसी के साथ में <coughs> अगर हम बात करें तो हमें ये पता चल रहा है कि इस पूरे एक्सप्रेशन के अंदर दो रूट्स आपके रेशनल होंगे और दो इरेशनल होंगे। तो एक तो आपका ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट हो जाएगा कि two rational and two irrational values of a possible होगी। साथ में ही आपको इसमें और क्या दिया गया है ऑप्शन में, sum of irrational roots. So sum of irrational roots means इस क्वाड्रेटिक के जो रूट्स का जो सम है वो कितना आएगा। तो यहाँ से अगर हम इसके सम की बात करेंगे तो इसके सम आएगा हमारे सामने माइनस थ्री बाई फोर। अगर इसके roots alpha dash beta dash है तो इनका जो सम आएगा वो कितना आएगा, माइनस थ्री बाई फोर। और माइनस थ्री बाई फोर हमें नहीं दिया हुआ, ना तो इस ऑप्शन में ना इसमें है, तो सेकंड और थर्ड दोनों ऑप्शन हमारे गलत हो जाएंगे।
पहले ऑप्शन में आपको दिया है sum of all possible values of a means चारों रूट्स का सम कितना होगा, तो यहाँ से देखिए सम ऑफ रूट्स आ रहा है माइनस वन बाई सिक्स पहले वाले से, और यहाँ से कितना आया था माइनस थ्री बाई फोर। तो इसके अंदर अगर हम एलसीएम लेंगे तो ट्वेल्व आएगा और ऊपर आएगा हमारे पास में minus two minus nine, so that is minus eleven by twelve. तो ये ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, अगेन सही हो जाएगा। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में आपका एक तो पहला ऑप्शन सही है और एक फोर्थ ऑप्शन सही है। इस टाइप के क्वेश्चंस में देखिए जिसमें कैलकुलेशंस ज़्यादा लग रही हो ना आपको, वहाँ पर थोड़ा सा सिस्टमेटिक तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा हमेशा, ठीक है। जैसे ये बड़ा एक्सप्रेशन था, इसको थोड़ा सा पहले सिंप्लीफाई किया और फिर देखा दोनों में कुछ कॉमन तो नहीं आ रहा है, तो ज़्यादातर जगह पर ऐसी चीज़ें बन जाती है। जैसे यहाँ पर एक फैक्टर कॉमन आ गया था और जैसे ही कॉमन लोगे तो दूसरे वाला फैक्टर भी आपके पास में सिंपल क्वाड्रेटिक रहेगा और फिर आप आराम से वहाँ से क्वेश्चनों के अंदर एनालिसिस कर सकते हैं। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में इंटीजर टाइप के क्वेश्चंस चालू हो गए हैं, ठीक है। और इन इंटीजर टाइप के क्वेश्चनों के अंदर अगर हम बात करें तो आपका जो आंसर्स आएगा वो यहाँ पर जो लिखा गया है उसी के करस्पॉन्डिंग आएगा, इंटीजर आएंगे जीरो से लेके 99 के बीच में, ठीक है। तो हर क्वेश्चन को सॉल्व करते टाइम पर हमें उसी बात का ध्यान रखना है कि हमारा आंसर कैसा आना चाहिए, जीरो से लेके 99 के बीच आना चाहिए और इंटीजर आना चाहिए। तो देखिए पहला क्वेश्चन हमारा वही है जो हमने एक पहले भी एक क्वेश्चन किया था, ठीक है ना, उसी टाइप का mod a plus mod b will be greater than a plus b, ठीक है ना। Mod a plus mod b कैसा होना चाहिए, ए प्लस बी के मॉडुलस से ग्रेटर होना चाहिए। और ऐसा कब होगा, जब ए प्लस बी जो होगा वो क्या हो जाएगा, सॉरी ए प्लस बी नहीं, ए इंटू बी का जो प्रोडक्ट हो जाएगा वो कैसा हो जाए, लेस देन जीरो। क्यों? क्योंकि अगर ए और बी ऑपोजिट साइन के होंगे तभी आपके सामने ये वैल्यू कम होगी, और क्योंकि या तो दो मॉडुलस का सम है तो वो हमेशा क्या होगा इसके कंपैरेटिव या तो ज़्यादा हो सकता है या इक्वल हो सकता है, लेकिन इससे ज़्यादा तब होगा जब ये नेगेटिव होगा और इक्वल तब होगा जब ये एक्स ए इंटू बी की वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो आ जाए। क्लियर है? अब ये दोनों चीज़ें आप लगा दीजिए इसके अंदर। ए कितना है हमारे सामने, x square minus ten x plus twenty one, और बी है हमारे सामने इलेवन माइनस एक्स। ये कैसा होना चाहिए, लेस देन जीरो होना चाहिए। क्लियर है? इसको सॉल्व कीजिए, इसके फैक्टर्स कीजिए, इसके दो फैक्टर्स होंगे x minus seven into x minus three. इसमें से माइनस साइन कॉमन ले लीजिए तो इनइक्वलिटी का साइन चेंज हो जाएगा और ये हो जाएगा ग्रेटर देन जीरो। तो देखिए क्या आ रहे हैं नंबर लाइन पर जब हम इसको पुट करेंगे तो हमारे पास में तीन वैल्यूज आ रही है, थ्री, सेवन और इलेवन। यहाँ पॉजिटिव, यहाँ नेगेटिव, यहाँ पॉजिटिव और यहाँ नेगेटिव।
तो आपसे क्वेश्चन में ये पूछा गया है the minimum value of positive integer satisfying this inequality. इस इनइक्वलिटी को मिनिमम कौन सी वैल्यू आपको सेटिस्फाई कर रही है? तो क्योंकि देखिए ग्रेटर देन का साइन है यहाँ पर, तो greater than means positive values एक तो यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, और इनमें सबसे छोटा इंटीजर होगा वो आपका कौन सा होगा, वो यहाँ पर आएगा और वो होगा आपका फोर। तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपका वो कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। तो four will be the correct answer. Clear है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आपका अगेन क्वाड्रेटिक से ही रिलेटेड है। और देखिए क्या है, x square plus two k x plus k will be less than zero for all x belong to one to two. ठीक है, तो आपको बताना है कि के का जो इंटरवल है वो भी आपको दिया हुआ है कि इस फॉर्मेट का आएगा। तो यहाँ से आपको ए और बी की वैल्यूज निकालनी है और ये आपको दिया हुआ है कि ए और बी रिलेटिव प्राइम नंबर्स है, तो ए प्लस बी का सम कितना होगा। तो देखिए ये जो क्वाड्रेटिक है ये ऊपर वाली क्वाड्रेटिक है क्योंकि एक्स स्क्वायर का साइन कैसा है, पॉजिटिव। ठीक है, और आपको बोला गया है कि इसके जो रूट्स है, ठीक है, ये नेगेटिव होगा आपका वन से टू के बीच में। इसका मतलब ये हुआ कि वन से लेकर के टू के बीच के जो भी नंबर्स है वो इनके रूट्स के बीच में लाई करने चाहिए, और इसके रूट्स के बीच में लाई करने चाहिए। इसका मीनिंग ये हुआ कि एफ ऑफ वन भी आपका नेगेटिव होना चाहिए और एफ ऑफ टू भी कैसा होना चाहिए, नेगेटिव होना चाहिए। ठीक है, तो इन दोनों का जो आंसर आएगा, कॉमन सॉल्यूशन जो होगा वही हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो वन कितना आएगा देखिए, वन आएगा two k plus k that is three k plus one will be less than zero, so k will be less than minus one by three. यहाँ से आएगा हमारे पास में टू पुट करेंगे तो four, four k plus k that is five k plus four will be less than zero, so k will be less than minus four by five. Numbers line पे जब दोनों को पुट करेंगे तो देखिए कौन सा नंबर पीछे आएगा, कौन सा बड़ा होगा, कौन सा छोटा होगा। तो माइनस फोर बाई फाइव है जो आपका वो यहाँ पर होगा और माइनस वन बाई थ्री है वो यहाँ पर होगा। तो एक तो इधर है और दूसरा इधर है, तो दोनों का कॉमन सॉल्यूशन आपको देखना है तो वो आएगा आपका इस इंटरवल के अंदर। ठीक है, और इसके करस्पॉन्डिंग आपका आंसर आएगा k belong to minus infinity से माइनस फोर बाई फाइव। और ऐसा ही सॉल्यूशन आपको दिया हुआ है माइनस इन्फिनिटी से ए बाई बी, और ए और बी रिलेटिवली प्राइम है तो ए की वैल्यू फोर हो जाएगी और बी की वैल्यू आपकी फाइव आ जाएगी। सो ए प्लस बी का जो सम आ जाएगा वो कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number three, integer type. Find the sum of all possible values of p so that the equation this has integral roots. देखिए अगर इस इक्वेशन के इंटीग्रल रूट्स है तो आ, p की पॉसिबल वैल्यूज का जो सम है वो आपको फाइंड आउट करना है। और देखिए कैसे सॉल्व करते हैं इस टाइप के क्वेश्चंस को। इनको करने का जो सबसे Best तरीका होता है वो है आपका x square minus p x का आप क्या कर लीजिए, इसको फैक्टर कर लीजिए पहले x square minus p x को, तो देखिए आपको मिलेगा x square minus p x will be equal to minus four. तो इसके फैक्टराइजेशन होंगे x minus p into x and that will be equal to minus four. अब देखिए क्योंकि x एक इंटीजर है, ठीक है, तो और p की वैल्यूज हमें निकालनी है, तो इसके इंटीग्रल रूट्स तभी पॉसिबल होंगे जब जो भी इसकी पॉसिबल वैल्यूज होगी माइनस फोर की, ठीक है, उसको और इसके जो दो फैक्टर्स है उन दोनों को हम आपस में इक्वलेंट करेंगे। और माइनस फोर की जो पॉसिबल वैल्यूज हो सकती है आपके सामने वो देखिए बहुत ही आ, कम वैल्यूज होगी। क्या क्या हो सकती है, जैसे एक ऐसा हो सकता है कि माइनस फोर इंटू वन हो जाए, एक ऐसा हो सकता है कि फोर इंटू माइनस वन हो जाए, एक possibility two into minus two और दूसरी possibility minus two into two. बस ये चार पॉसिबिलिटीज हो सकती है। That means आपका जो आंसर आएगा वो इन्हीं में से चार पॉसिबिलिटीज में से आएगा। तो आपको वो सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है कि इसका डिस्क्रिमिनेंट परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए, ठीक है। ये सबसे Best तरीका होता है इसको करने का। देखिए कैसे सॉल्व करेंगे यहाँ से। इसके जो दो फैक्टर्स है उसमें से एक फैक्टर को आपको जैसे पहले केस में माइनस फोर के इक्वल करना है और एक फैक्टर को वन के इक्वल करना है। तो देखिए जैसे मैंने इसको पहला फैक्टर मान लिया, इसको दूसरा फैक्टर मान लिया, तो अब यहाँ से भी आपको दोबारा चेक नहीं करना है कि ये माइनस फोर हो जाए ये वन, क्योंकि वो दूसरे वाले में ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो पहले वाले केस में जैसे देखिए एक्स वन है तो एक्स माइनस पी किसके इक्वल होगा, माइनस फोर के। तो क्योंकि x की वैल्यू वन आ चुकी है हमारे पास यहाँ पर, तो p की वैल्यू भी आ जाएगी, तो p equal to आ जाएगा हमारे पास में one plus four that is five. Clear है? ऐसे ही आपको क्या करना है, दूसरे वाले केस में निकालना है, जब x की वैल्यू माइनस वन हो जाए तो फिर x minus P कितना हो जाएगा, वो आपके सामने फोर हो जाएगा। इसकी वैल्यू जब माइनस वन पुट करेंगे तो देखिए यहाँ से p की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस फाइव आ जाएगी। तो जैसे एक p की वैल्यू फाइव आ रही थी और एक p की वैल्यू माइनस फाइव आ रही है, तो ये p की दो वैल्यूज आ चुकी है। ऐसे ही आप आगे वाले से कर सकते हैं, जब x की वैल्यू टू होगी तो x minus p minus two होगा। जब x की वैल्यू टू पुट करेंगे तो यहाँ से आपको p मिलेगा फोर। और सिमिलरली जब x minus two होगा, x की वैल्यू माइनस टू, तो x minus P आपका टू होगा और यहाँ से आपको p की वैल्यू मिलेगी माइनस फोर। तो बस p की ये चार पॉसिबल वैल्यूज आएगी, फाइव, माइनस फाइव, फोर और माइनस फोर। और अगर इन चारों का सम की हम बात करें तो चारों का जो सम होगा वो कितना होगा, वो आपका जीरो होगा। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा वो कितना होगा, जीरो होगा। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपको क्या दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका लॉग से रिलेटेड बेसिक मैथ्स का पार्ट है ये, और देखते हैं कि कितना आएगा इसका सॉल्यूशन, क्या आ रहा है। ये आपका लास्ट लास्ट ईयर एडवांस में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसको।
हाँ, ये क्वेश्चन था हमारा। सो एक सेकेंड, चलिए बात करते हैं कि इसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए लॉग के अंदर जब भी एक्सपोनेंट और लॉग एक साथ आ जाए तो आपको एक प्रॉपर्टी ध्यान में आनी चाहिए, ए लॉग ए बी, और ये किसके इक्वल होता है, ये बी के इक्वल होता है। क्लियर है? एक्सपोनेंट के अंदर, एक्सपोनेंट के साथ में जब भी लॉग आता है तो ये प्रॉपर्टी आपको ध्यान में आनी चाहिए कि यहाँ का नंबर और यहाँ का नंबर अगर सेम हो जाए और इस टाइप का अगर पैटर्न हो तो ये सारा पार्ट हट जाता है और आपका आंसर सिर्फ बी बचता है। और वही सेम चीज़ आपको इस क्वेश्चन में अप्लाई करनी है। तो सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर एक लॉग टू नाइन बार बार यूज हो रहा है जैसे पहले वाले टर्म में, और वो एक नंबर है आपके सामने, तो लॉग टू नाइन को आप क्या कर लीजिए, के मान लीजिए, ठीक है ना, that will be equal to k, क्योंकि ये नंबर है, ठीक है। तो लॉग टू नाइन लिखने की बजाय आप अगर आप के लिखेंगे तो आपको थोड़ा अच्छा भी लगेगा और आपको कैलकुलेशन में भी थोड़ी सी हेल्प मिलेगी। तो इसको जब आप के मानेंगे तो ये बन जाएगा आपके सामने के स्क्वायर, और इसके अंदर आपके सामने है वन अपॉन लॉग टू, और इसको हमने के माना था तो ये के हो जाएगा, इंटू इस सेवन को लिख सकते हो आप सेवन की पावर वन बाई टू और होल टू दी पावर। देखिए लॉग को जब आप न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर या डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में जब लेके जाते हो तो बेस और आर्ग्यूमेंट चेंज हो जाता है, तो ये बन जाएगा आपका लॉग सेवन फोर। जब इसको ऊपर लाएंगे तो ये रिवर्स हो जाएगा। इसके बाद में देखिए इसमें भी ऐसा ही करेंगे, इसको ऊपर लेके आते हैं तो देखिए क्या आएगा, के स्क्वायर की पावर लॉग के टू और इनटू। अब देखिए क्योंकि वो प्रॉपर्टी बनाने के लिए हमें यहाँ पर वन बाई टू नहीं चाहिए, तो इस वन बाई टू को ऊपर ले जाओ, इसको जब ऊपर ले जाएंगे तो ये बन जाएगा seven to the power log seven और four to the power one by two, क्योंकि यहाँ पर मेरे को कितना चाहिए, वन चाहिए, तो कुछ ऐसा दिखाई देगा। यहाँ पर भी एक टू है, इस टू को भी ऊपर ले जाइए तो ये बन जाएगा के लॉग के और two to the power two और इन टू। अब देखिए ये सब पैटर्न वैसा बन गया, यहाँ पर भी सेवन, यहाँ पर भी सेवन, तो ये हट जाएगा इसमें से और आपके सामने बचेगा four to the power one by two. Same यहाँ पर होगा, ये सारा हट जाएगा क्योंकि के लॉग के बन गया, तो यहाँ से बनेगा फोर और यहाँ से फोर का रूट टू, तो आपका आंसर आ जाएगा एट। तो ये बहुत अच्छी प्रॉपर्टी होती है लॉग के अंदर, ठीक है, कि यहाँ पर अगर बेस और लॉग का बेस अगर सेम बन जाता है तो ये पूरा पार्ट आपके पास में हट करके सिर्फ आंसर बी बचता है, बाकी सब आपके सामने क्वेश्चन से हट जाएगा, ठीक है। और ये इसी साल एडवांस में आया था क्वेश्चन, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग इसको देख सकते हैं। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए एक इक्वेशन दी हुई है हमें, let alpha satisfy this equation and beta satisfy this equation, then find value of alpha plus beta. तो देखिए अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या आएगी, अल्फा और बीटा, अल्फा पहली इक्वेशन का रूट है तो इसको सेटिस्फाई करेगा, तो आपको मिलेगा alpha cube plus three alpha square plus four alpha plus five. और बीटा दूसरी इक्वेशन का रूट है तो इसको सेटिस्फाई करेगा beta cube minus three beta square plus four beta and minus five equal to zero. अब देखो आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू। तो इन दोनों इक्वेशन से आपको अल्फा और बीटा निकाल करके निकालना बड़ा डिफिकल्ट है, तो हम क्या करते हैं, थोड़ा सा अपना कॉमन सेंस लगाते हुए देखते हैं कि कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए अल्फा प्लस बीटा के लिए alpha cube plus beta cube अगर आए तो हमारे पास अल्फा प्लस बीटा का एक फैक्टर आ जाता है। तो हम क्या करते हैं, इन दोनों इक्वेशंस को ऐड करते हैं और देखते हैं क्या मिलता है। तो यहाँ से ऐड करेंगे तो देखिए alpha cube plus beta cube, यहाँ से minus three time alpha square minus beta square, sorry plus three time alpha square minus beta square, यहाँ से four time alpha plus beta और यहाँ से zero will be equal to zero. तो इन देखिए सबके अंदर अल्फा प्लस बीटा का एक फैक्टर कॉमन आ रहा है, तो उसको बाहर कॉमन निकाल लीजिए अल्फा प्लस बीटा। तो इसके फैक्टराइजेशन करेंगे तो अल्फा प्लस बीटा को जब बाहर लेंगे तो अंदर बचेगा alpha square plus beta square और माइनस अल्फा बीटा। यहाँ से अल्फा प्लस बीटा को बाहर कॉमन लेंगे तो अंदर बचेगा three time alpha minus beta, और यहाँ से अल्फा प्लस बीटा कॉमन आ गया तो सिर्फ फोर बचेगा और इक्वल टू में जीरो। अब देखिए या तो ये जीरो होगा या ये जीरो होगा। तो देखिए जब पहले वाला जीरो होगा तो अल्फा प्लस बीटा क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। और हमारा क्वेश्चन तो यहाँ से सॉल्व हो गया क्योंकि अल्फा और बीटा की एक पॉसिबल वैल्यू तो जीरो है, तो जीरो तो आंसर में आएगा ही आएगा, और इंटीजर टाइप का क्वेश्चन है तो हमारा क्वेश्चन तो यहाँ से सॉल्व हो गया कि ये जीरो होगा। लेकिन साथ में ही हमें ये भी देखना पड़ेगा कि ये चीज़ भी बतानी होगी, वैसे तो ऑब्जेक्टिव बताने की ज़रूरत नहीं है, बट अगर आपको लगे कि अल्फा प्लस बीटा का कोई दूसरा आंसर भी आ सकता है क्या, तो इसको जब आप चेक करेंगे तो देखिए इसको हम अल्फा माइनस बीटा का परफेक्ट स्क्वायर बनाते हैं, तो ये बनेगा अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर, ठीक है। तो alpha square plus beta square minus two alpha beta, but हमें यहाँ पर सिर्फ माइनस अल्फा बीटा दिया हुआ है तो हम इसमें अल्फा बीटा ऐड कर देंगे, तो हमारा ये इसके इक्वलेंट हो गया plus three time alpha minus beta और प्लस फोर इक्वल टू जीरो। अब देखिए अल्फा माइनस बीटा को अगर मैं थोड़ी देर के लिए टी मान लूँ तो मेरे पास में एक ऐसी इक्वेशन है that is t square plus three t and plus four equal to minus alpha beta.
और हमें देखो दिखाई दे रहा है कि ये जो इक्वेशन है, ठीक है ना, इसका d नेगेटिव है और इसका d नेगेटिव है, इसका मतलब ये हुआ कि t की कोई भी रियल वैल्यू यहाँ से पॉसिबल नहीं है और t की कोई भी रियल पॉसिबल वैल्यू नहीं है, that means alpha minus beta के आपके सामने कोई भी रियल वैल्यूज पॉसिबल नहीं है और अल्फा माइनस बीटा की रियल वैल्यूज पॉसिबल नहीं है, दैट मीन्स यहाँ से आपके सामने कोई भी इसकी रियल आंसर नहीं आ सकता है। क्लियर है? तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि ये जीरो तभी होगा जब आपके सामने क्या हो जाए, रियल वैल्यूज के लिए अल्फा प्लस बीटा क्या हो जाए हमारा जीरो हो जाए। क्लियर है? तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, जीरो। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपको क्या दिया गया है, आपको एक फंक्शन दिया गया है और ये बोला गया है कि ये जो पॉलिनोमियल है ये 8 डिग्री का पॉलिनोमियल है, इसकी डिग्री क्या है 8, और सच दैट वो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है r इक्वल टू वन से लेकर के 9 तक। तो 1 अपॉन एफ ऑफ टेन की वैल्यू क्या होगी ये हमें फाइंड आउट करनी है। देखिए कैसे करते हैं इस टाइप के क्वेश्चंस जिनकी डिग्री काफ़ी बड़ी होती है, ठीक है। तो ऐसा तो हम कर नहीं सकते हैं कि हम एक पॉलिनोमियल मान लें 8 डिग्री का और अब उसके अंदर 9 वेरिएबल होंगे, ये जो 9 कंडीशंस दी हुई है उनको सेटिस्फाई करके निकालें, पॉसिबल नहीं है। तो कैसे करते हैं देखिए, ये जो कंडीशंस दी हुई होती है ना, सबसे पहले आप क्या कीजिए, इस कंडीशन को एक साथ एक साइड में कॉमन कर लीजिए। तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो r into f of r minus one, और इसको आप एक नया फंक्शन मान लीजिए that is for example g of r या एफ ऑफ आर, क्योंकि उधर है तो जी ऑफ आर मान लीजिए इसको। क्लियर है? अब क्या करेंगे देखिए, अगर आप इसके अंदर बात करेंगे कि जी अगर r इक्वल टू वन पुट करोगे तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा जी ऑफ वन, और इधर बनेगा वन इंटू एफ ऑफ वन, और एफ ऑफ वन की वैल्यू कितनी है one minus one that is zero. इसका मतलब ये हुआ कि वन जी का क्या है, रूट है। ऐसे आप टू के भी पुट करके देखोगे तो टू भी इसका रूट आएगा, थ्री भी इसका रूट आएगा और नाइन भी इसका रूट आएगा। तो एक्चुअली हमें अब जी ऑफ आर के बारे में पता चल गया कि जी ऑफ आर जो होगा वो क्या होगा, वो होगा हमारे सामने r minus one, r minus two, r minus three up to r minus nine, और जी आर हमारा इसके इक्वल है, तो ये हमारे आगे काम में आएगा। लेकिन देखिए सिर्फ इससे काम नहीं चलेगा, क्योंकि देखिए हमें ये क्वेश्चन में कहीं भी नहीं दिया हुआ है कि इसका लीडिंग कोएफिशिएंट वन है, तो आपको यहाँ पर एक कांस्टेंट के भी लेना पड़ता है हमेशा। क्लियर है? इस कांस्टेंट के की वैल्यू कैसे निकालेंगे, इसकी वैल्यू निकालेंगे इसमें r equal to zero put करके। तो देखिए अगर हम इसमें r इक्वल टू जीरो पुट करते हैं तो यहाँ से आएगा g of zero will be equal to, क्योंकि यहाँ मल्टीप्लीकेशन में r है तो ये जीरो माइनस वन ये बन जाएगा माइनस वन, और यहाँ पर जब r जीरो पुट करेंगे तो ये बन जाएगा g of zero that is minus one, और यहाँ पर आएगा k और ये बनेगा आपका माइनस का नाइन फैक्टोरियल।
One into two into three up to nine तक आएगा और सबके साथ में माइनस साइन है तो माइनस का नाइन फैक्टोरियल। तो यहाँ से आपको k की वैल्यू मिलेगी, k will be equal to one upon nine factorial. Clear है? K आ गया तो अब आप, आपको जो पूछा गया वो निकाल सकते हो। आपको f ऑफ टेन चाहिए तो पहले हम g ऑफ टेन निकालते हैं और देखते हैं g ऑफ टेन की वैल्यू कितनी आएगी। सो जी ऑफ टेन कितना आएगा हमारे सामने, k की वैल्यू है वन बाई नाइन फैक्टोरियल और इसके अंदर देखिए जब आप टेन पुट करोगे तो आपके पास में आएगा nine eight seven up to one, तो ये भी वापस कितना आएगा नाइन फैक्टोरियल। तो ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा और जी ऑफ टेन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी। क्लियर है? जी ऑफ टेन वन है तो अब देखते हैं कि एफ ऑफ टेन कितना आएगा। तो इसके अंदर आप आर इक्वल टू पहली इक्वेशन में अगर टेन पुट करेंगे तो g of ten will be equal to आ गया हमारे सामने ten into f of ten minus one, और साथ में देखिए जी ऑफ टेन की वैल्यू वन आई थी, वन को इधर ले आए तो two equal to ten time f of ten. हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए one upon f of ten, तो इसको इधर नीचे ले आए one upon f of ten और टू को इधर ले आए, सो टेन डिवाइड बाई टू, तो हमारा आंसर जो आएगा वो कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। सो इस क्वेश्चन का जो आपका आंसर होगा वो कितना होगा, फाइव होगा। क्लियर है? इसके अंदर जो ध्यान रखने वाली एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हम जो भूल जाते हैं वो क्या है, वो है ये के। ठीक है ना, कभी भी आपको लीडिंग कोएफिशिएंट वन नहीं मानना है जब तक आपको क्वेश्चन में नहीं दिया जाए, क्योंकि आपको यहाँ से ये तो पता चल जाएगा कि वन टू थ्री नाइन इसके रूट्स है, तो हम इसको फैक्टर फॉर्मेट में ऐसे लिख सकते हैं जी ऑफ आर को। लेकिन आप क्या, हम क्या करते हैं, लीडिंग कोएफिशिएंट वन ले लेते हैं, उसको तब तक आपको वन नहीं लेना है जब तक आपको क्वेश्चन में नहीं दिया जाए। ठीक है, लीडिंग कोएफिशिएंट हम निकालेंगे क्वेश्चन में जो डेटा दिया हुआ है, जैसे यहाँ पर हमने r equal to zero put करके लीडिंग कोएफिशिएंट निकाला, वैसे आपको कोई ना कोई कंडीशन क्वेश्चन में ऐसी दी हुई होगी जहाँ से आपका लीडिंग कोएफिशिएंट निकलेगा। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, सो, ये है हमारा question number seven and I think this is the last question of paper. ठीक है, ये हमारे पेपर का लास्ट क्वेश्चन है। सो, देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे। आपको दिया गया है कि अल्फा बीटा गामा इसके रूट्स है, एक आपको टी एन एक टर्म दी गई है और आपसे बोला गया है कि इसकी वैल्यू क्या होगी। देखिए जब भी आपको इस तरीके से बड़ी बड़ी टर्म्स दी हुई है ना, T twelve, T nine, T eleven, जैसे पावर के अंदर है ये सारी चीज़ें, ठीक है, और इधर अगर आपको कभी भी रेशियो पूछा जाए तो आप हमेशा ऊपर वाली चीज़ कैलकुलेट कीजिए, नीचे वाली चीज़ आपके सामने ऑटोमेटिक बन के आपका आंसर आती है। जनरली क्वेश्चनों में ऐसा ही होता है। तो चलिए हम बात करते हैं T twelve minus C T nine कितना होगा, T twelve minus C T nine की वैल्यू क्या होगी।
टी ट्वेल्व का क्या मीनिंग हुआ, alpha to the power twelve plus beta to the power twelve plus gamma to the power twelve minus C time T nine की का क्या मीनिंग हुआ, alpha to the power nine plus beta to the power nine plus gamma to the power nine. ये तो हमने वैल्यूज पुट कर दी। अब हम इस स्टेप में आगे क्या कर सकते हैं, तो हम अल्फा की पावर नाइन को कॉमन निकाल सकते हैं, तो उसको कॉमन निकाल लिया तो हमें मिला अल्फा क्यूब माइनस सी। ऐसे ही बीटा की पावर नाइन को कॉमन निकाला तो हमें मिला बीटा क्यूब माइनस सी, और ऐसे ही गामा की पावर नाइन को कॉमन निकाला तो हमें मिला गामा क्यूब माइनस सी। अब आगे क्या करें, तो अब हम यहाँ से आगे प्रोसीड नहीं कर सकते, अब हमें क्वेश्चन की हेल्प लेनी पड़ेगी। देखिए अल्फा बीटा गामा इसके रूट है तो इसको सेटिस्फाई करेंगे तो यहाँ से अल्फा क्यूब माइनस सी की वैल्यू तो फाइव अल्फा स्क्वायर के इक्वल आ रही है, ऐसे ही बीटा क्यूब माइनस सी की वैल्यू फाइव बीटा स्क्वायर के इक्वल आएगी, और ऐसे ही गामा क्यूब माइनस सी की वैल्यू फाइव गामा स्क्वायर के इक्वल आएगी। तो ये वैल्यूज यहाँ पर सब्सटीट्यूट करते हैं। जैसे ही सब्सटीट्यूट करेंगे ये बनेगा फाइव टाइम अल्फा की पावर इलेवन, ये बनेगा फाइव टाइम बीटा की पावर इलेवन, और ये बनेगा फाइव टाइम गामा की पावर इलेवन। इलेवन कहाँ से आ गया, नाइन यहाँ से है और टू पावर आपकी वहाँ से आएगी तो टोटल इलेवन बन जाएगा। और इसको क्या लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो फाइव टाइम, ये क्या है, फाइव कॉमन लेने के बाद में ये है आपका टी इलेवन। तो जैसे मैंने कहा था ऑटोमेटिकली आपका डिनोमिनेटर बन जाता है। तो T twelve minus C T nine किसके इक्वल आ रहा है हमारा, T twelve minus C T nine आ रहा है फाइव टाइम टी इलेवन के इक्वल। तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, टी इलेवन से डिवाइड कर दीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा फाइव। ठीक है, तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि इसका जो आंसर होगा वो कितना होगा, वो आपका फाइव होगा। क्लियर है बच्चों? तो ये था हमारा मैथ्स का DCM फर्स्ट पेपर और आपके DCM का थर्ड पेपर, ठीक है, जिसका सॉल्यूशन देखा हमने क्लास में। ठीक है, आ, आप अच्छे से देखिए हर क्वेश्चन को, ठीक है। फिर भी अगर किसी क्वेश्चन में कोई भी किसी टाइप का डाउट हो तो आप लोग अपने डाउट क्लास में आकर के अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। Okay, thank you.